चाचा, जितने पैसे ले रहे हो उतना सामान तो दो।
तो बेटा उतना ही तो दे रहा हूँ।
झूठ क्यों बोल रहे हो?
क्या मतलब, मैं झूठ तो नहीं बोल रहा?
क्या हुआ नूर बेटी, मुझे बताओ क्या बात है?
खाला, ये चाचा ना सबको चूना लगा रहा है।
क्या मतलब, चूना लगा रहा है?
झूठ बोल रही है ये लड़की।
अच्छा, मैं झूठ बोल रही हूँ? हम्म, तो फिर ये क्या है चाचा? ये पैसे तो पूरे ले रहा है लेकिन सबको सामान कम देता है।
हटो।
दादी, गिफ्ट कैसा लगा मेरी लाडली?
दादी, ये गाड़ी मेरे लिए है। बहुत अच्छी गाड़ी है दादी।
मेरी बेटी ने ग्रेजुएट किया था, कुछ छोटा मोटा तोहफा तो नहीं हो सकता था ना?
Thank you so much दादी, you're the best दादी इन the world.
भैया मुझे मेरे दोस्त के पास उतार, मैं वहां से घर चला जाऊंगा।
अरे नहीं नहीं, मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है, मेरे साथ तुम ऑफिस से चलो।
ऑफिस? So bore. अरे ये पागल लड़की कौन है जिस तरह गाड़ी के सामने आ गई है बनने के लिए?
पता नहीं।
ये कर क्या रही है? क्या हुआ भाई?
भाई कहाँ खो गए?
कहीं नहीं।
अरे भाई पहले उसने ट्रैफिक ब्लॉक कर दी है, अब आपने ट्रैफिक ब्लॉक कर दी। पीछे गाड़ियां हॉर्न मारी, चलें।
हम्म।
क्या हो गया? नहीं, क्या कर रही है? घर उस तरफ है, इधर नहीं। ऐसे क्यों उधर लेके जा रही है? घर उस तरफ है।
मैं ठीक हूँ, परेशान मत हो।
कैसे ठीक है आप? अभी आप बेहोश हो गई थी, मेरी जान निकल गई थी अम्मी, और आप कह रही हैं मैं ठीक हूँ। इतना तेज बुखार हो रहा है आपको।
क्यों फिक्र करती हो? कुछ नहीं हुआ मुझे।
नहीं, अब मैं आपकी एक नहीं सुनूंगी। आप फौरन उठे, हम डॉक्टर के पास चलेंगे।
बेटा मैं किसी डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी। तुमने पट्टियां कर दी है ना? देखो मेरा बुखार भी ठीक हो गया है।
अम्मी अब कहाँ जा रही हैं आप? आराम करें।
आराम का टाइम नहीं है बेटा, मुझे खाना बनाना है।
अब पहले तो यहाँ लेट जाएं। अम्मी आपने अपनी हालत देखी है, अभी आपकी हालत ऐसी नहीं कि आप किचन में खड़ी होकर खाना बनाएं।
बच्चे खाना नहीं बनाओगी तो कल बेचेंगे क्या?
अच्छा आप फिक्र मत करें, खाना मैं खुद बनाऊंगी और खुद जाकर बेच भी आऊंगी। आप बस आराम करें।
तुम पागल हो गई हो, खाना मैं खुद ही बनाऊंगी।
अरे अम्मी आप आराम करें ना, मैं कह रही हूँ ना मैं कर लूंगी। अच्छा आप लेटें, ठीक है, आप बना लीजिएगा खाना, लेकिन मैं एक काम करती हूँ, डॉक्टर के पास जाती हूँ, आपकी कंडीशन बताकर मेडिसिन लेकर आती हूँ। तब तक आप हिलेंगी नहीं यहाँ से।
नहीं मानोगी? ठीक है,
अभी आती हूँ।
आ, आंटी नबील अभी तक नहीं आया।
नहीं बेटा, अभी तो नहीं आया, तुम खुद फोन करके पता कर लो ना।
आंटी मैं फोन कर करके थक गई हूँ, वो फोन ही नहीं उठा रहा, पता नहीं कहाँ रह गया है।
वैसे वो आता ही होगा, मैं जब घर से निकली थी ना तो रेडी हो रहा था।
अच्छा देखती हूँ आंटी।
अस्सलाम वालेकुम।
तुमने आने में इतनी देर क्यों कर दी नबील?
देर लगता है कोई मेरा इंतजार कर रहा है।
मैं तुमसे नहीं, नबील से बात।
वो फरहान कहाँ पर है?
भाई वो तस्वीरें खिंचवा रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल?
भाई अगली दफा तस्वीर बनाने से पहले खुद से पूछ लें कि मैं अच्छा सा पोज बना दूं।
बताकर तस्वीर खींचने में क्या मजा।
अब यहाँ खड़े होकर बातें ही करनी है या अंदर भी चलना है? सॉरी।
लो आ गए।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। जीते रहो जीते रहो।
अस्सलाम वालेकुम।
बैठो बेटा।
वालेकुम अस्सलाम।
अरे हीरो कैसे हो?
स्टेक का क्या हुआ? रेडी नहीं हुआ अभी तक?
आपका स्टेक बिल्कुल तैयार है बीबी जी।
ध्यान कहाँ होता है तुम्हारा? सारा स्टेक गिरा दिया।
बीबी जी मैंने आपको पकड़ाया था, आ, आपने ही नहीं पकड़ा।
अच्छा मैंने नहीं पकड़ा तो तुम्हें कहा किसने था मुझे पकड़ाने को? तुम मेरी पार्टी खराब कर दी, मुझसे मुझसे जुबान लड़ा रही हो।
बीबी जी मेरा ये मतलब नहीं था।
मगर तुम कहना तो यही चाहती हो ना, इतनी तुम्हारी तनख्वाह नहीं है जितने का ये स्टेक था। तुमने मेरी पार्टी खराब कर दी और उसमें मुझे ही आंखें दिखा रही हो।
बीबी जी आपकी कोई गलती नहीं, आप तो कभी गलती करती ही नहीं।
ताना दे रही हो मुझे? तुम्हारी इतनी जुर्रत कि तुम मुझसे ऐसे बात करोगी?
बस बीबी जी, आप हद से बढ़ रही हैं।
ये कैसी आवाजें हैं, ये कैसा शोर है?
अम्मी ये तो मुझे जोया की आवाज लग रही है।
अरे देखो ना।
दो टके की मुलाजमा होकर मुझसे जबान लड़ाती है, मुझे मेरी हद बताती है। मेरा बस चले तो मैं तुम्हें जान से मार दूं। निकलो मेरे घर से, वरना मैं।
जोया क्या कर रही हो, क्यों मार रही हो इसे?
छोड़ो मुझे।
ये क्या शोर हो रहा है? ये क्या हुआ है? क्या हुआ मेरी बच्ची को?
दादी, आप इसे अभी के अभी फारिग करें। एक तो इसने मेरा स्टेक गिराया, उसे मुझसे ही जबान लड़ा रही है।
तुम्हें कितनी बार समझाया है, अगर इस घर में काम करना है तो जोया बीबी की हर बात माननी होगी।
अम्मी आप परेशान ना हो, मैं बात करती हूँ ना।
तुम रहने दो, बात में बात कर लेना, लेकिन अपने मुलाजमों को समझा दो कि मेरी पोती के साथ किस तरह पेश आना है। आओ जोया, आओ बेटा।
अभी तक मूड खराब है।
नबील, मैंने तुम्हारे लिए ये सब कुछ अरेंज किया था। रियली सॉरी, मुझे नहीं पता था कि ये सब कुछ हो जाएगा।
It's okay, I totally understand. अच्छा खैर, ये देखो, ये मैं तुम्हारे लिए लेके आया हूँ।
मेरे लिए? Thank you so much. ओह, ये तो नेकलेस है।
क्या हुआ, पसंद नहीं आया? अच्छा चलो वापस कर दो मुझे।
अरे नहीं, ऐसी बात नहीं है। तुम जो भी गिफ्ट देते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है। हाँ, अगर इसकी जगह हीरे की अंगूठी होती तो और भी अच्छा होता।
चलो नेक्स्ट टाइम हीरे की अंगूठी दे दूंगा। अभी चलें, बहुत भूख लग रही है मुझे, कुछ खा लेते हैं।
हाँ चलो।
जाने कैसा किस्मत का सफर, किसे कहाँ ले जाए किसको है खबर। कोई मंजिल है ना किनारा है, कोई आस ना कोई सहारा है। रब्बा कैसा ये नसीबों मेरा लिखे वे रब्बा, हर वेले मैनू दर्द ही मिलिया। कैसा ये नसीबों मेरा लिखे वे रब्बा, हर वेले मैनू दर्द ही मिलिया।
चोर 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 चोर!
छोड़ो बस, बस, बस।
मुझे मुझे।
छोड़ो बस। कोई है? कोई मेरे बेटे को डॉक्टर के पास लेके जाओ। नूर, नूर मेरा बच्चा, नूर, कोई है? कोई जल्दी से आ, मेरे बेटे को बचा। मेरी बच्ची।
ये तो वही औरत है जिसे मैंने अपनी बच्ची दी थी।
बेटा नूर, नूर।
नबील उठाओ इसे।
जल्दी करो बेटा, जल्दी करो।
परवीन, तू?
नूर पेशेंट के साथ कौन है?
जी हम लोग।
आप मेरे साथ बिलिंग काउंटर पे आइए।
अच्छा जी नबील चलो बेटा बिलिंग काउंटर पे चलो।
चीखने की जरूरत नहीं है पर ये मैं हूँ।
हम सब तुम
हाँ मैं
तुम तुम यहाँ कैसे?
मुझे मुझे देखकर मायूस हो गई ना तू? हाँ, तुम्हारे हिसाब से तो मुझे बीस साल पहले ही मर जाना चाहिए था, क्योंकि जिस हाल में तू मुझे छोड़ के गई थी मेरा बचना बहुत बहुत ही मुश्किल था। <laughs> लेकिन देख देख मैं बच गया, मैं जिंदा बच गया परवीन।
अमजद, मैं समझी थी तुम मर चुके हो।
मैंने तुझे कहाँ कहाँ तलाश नहीं नहीं किया, हाँ, लेकिन तू तू मुझे नहीं मिली। पर देख देख देख, किस्मत ने हम दोनों को फिर से मिला दिया परवीन। हाँ, अब तू अब अब कहाँ भाग के जाएगी मुझसे तू?
अमजद, मैं अपनी बेटी के मुस्तकबिल के लिए तुम्हें उस हाल में छोड़कर भागी थी। मैं डर गई थी, मुझे लगा कि पुलिस तुम्हारे कत्ल के इल्जाम में मुझे पकड़ लेगी तो फिर हमारी बेटी का क्या होगा।
बे, बेटी, तो क्या वो, वो हमारी बेटी है जिसको मैंने चाकू मार दिया?
तुमने उसे चाकू मारा?
पानी, पानी, अम्मी, अम्मी मुझे पानी, पानी ला दें।
उठो बेटा, पानी पी लो।
आप
बेटा मैं लैला हाशिम हूँ, वही जिसका पर्स बचाने के लिए तुमने अपनी जिंदगी खतरे में डाल दी।
आप ठीक तो है ना? आपका पर्स मिल गया था।
तुम्हें अभी भी मेरी फिक्र, एक पर्स की खातिर तुमने अपनी जिंदगी दांव पे लगा दी। उठो, पानी पी।
आंटी पानी कम।
हाँ बस बेटे, अभी डॉक्टर ने मना किया है, ज्यादा पानी नहीं ले सकते।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। वैसे आपको सिर्फ एक पर्स की खातिर अपनी जान खतरे में नहीं डालनी चाहिए थी।
नूर मेरी जान, होश आ गया तुझे, अब कैसा महसूस कर रही है?
इतना परेशान ना हो, मैं अब ठीक हूँ।
कैसे परेशान ना हूँ मेरी जान, पता नहीं कौन सी बड़ी आफत टली है।
आफत तो मेरे सर आनी थी जो इस बच्ची ने अपने सर ली। बेटा तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। अगर मैं आप दोनों के किसी काम आ सकूं तो मुझे बहुत खुशी होगी।
नहीं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे और मेरे बच्चे को कुछ नहीं चाहिए।
आ, वैसे मैंने डॉक्टर से बात की है, उन्होंने कहा है कि इन्हें आज रात स्टे करना पड़ेगा यहाँ।
अब बेटा ड्यूज क्लियर कर दिए तुमने?
जी आंटी, वो तो मैंने कर दिया, सारी पेमेंट क्लियर हो गई है।
चलिए ये अच्छा किया।
कुछ खाएगा मेरा बच्चा?
बेगम साहिबा आप आ गई, आपको बड़ी बेगम साहिबा याद करनी है।
अच्छा रजिया, ये परवीन है और ये है उनकी बेटी नूर। यही वो बच्ची है जिसने मेरी मदद की थी।
अच्छा।
अच्छा रजिया, मैंने परवीन को यहाँ तुम्हारे साथ किचन में रख लिया, तुम्हारी मदद करेगी।
जी ठीक है।
परवीन, ये रजिया है, हमारी सबसे पुरानी मुलाजमा, इस घर के तमाम मामलात देखती है। तुम्हें कुछ भी चाहिए तुमने इससे बात करनी है, ठीक है? अच्छा रजिया, यूं करो, इनका सामान निकलवा दो गाड़ी से, मैं ज़रा अम्मी से मिल के आती हूँ।
आप आ जाएं, मैं आपका सामान निकलवा दूं। आप लोग इधर इंतज़ार करें, मैं आपका कमरा सेट करवाती हूँ।
जी ठीक है।
अम्मी,
हाँ।
घर तो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बड़ा है।
हम्म।
अम्मी, ये तस्वीर किसकी है?
बेटी की।
बेटी की?
हाँ, ये यकीनन लैला बहन की बेटी है। इसकी शक्ल कितनी मिलती है ना उनसे।
हाँ, प्यारी भी बहुत है।
बहुत।
आ जाओ आ जाओ परवीन, आ जाओ। अम्मी ये है परवीन, नई बावर्चन, और ये है उनकी बेटी नूर।
अस्सलाम वालेकुम।
तो ये है माँ बेटी। लैला, तो मैंने अच्छी तरह समझा दो, इस घर में काम करना है तो मेरी पोती को किसी किस्म की कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए।
आप फिक्र ना करें, आपकी पोती मेरी बेटी जैसी है, मैं उसको कोई परेशानी नहीं होने दूंगी।
परवीन खाला, आपको और नूर को सलमा की बातों को नजरअंदाज करना चाहिए, वो है ही ऐसी बदतमीज। मैंने उसे कभी किसी से अच्छे से बात करते नहीं सुना, सिवाय छोटी बीबी के।
छोटी बीबी?
हाँ हाँ, लैला बेगम साहिबा की बेटी जोया बीबी। परवीन खाला, ये कड़ा कैसा है?
अम्मी, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ।
हाँ हाँ बेटा, पूछो।
जब से हम यहाँ पे आए हैं आप कुछ बदली बदली सी लग रही हैं।
क्या मतलब है बेटा, क्या बदली बदली लग रही है?
वो लैला आंटी की सास ने आपको नौकरानी कहा और मुझे बहुत बुरा लगा, और आपको जरा भी बुरा नहीं लगा, बल्कि आप तो ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे हम वाकई उनकी नौकरानियां हैं।
तो और क्या करती मैं, हम पर उनके बहुत एहसान हैं। ये क्या छोटी बात है कि उन्होंने हमें इतने बड़े घर में रहने के लिए जगह दी है, तो बदले में हमारा भी फर्ज बनता है ना कि हम उनकी खिदमत करें।
लेकिन अम्मी बात सिर्फ ये नहीं है, जब से यहाँ आए हैं आपके चेहरे पर एक अलग सी खुशी देख रही हूँ, ऐसी खुशी जो मैंने पहले कभी नहीं देखी।
तो बेटा खुशी की बात है ना, कभी सोचा था तुमने कि हम इतने बड़े घर में रहेंगे? और इससे भी ज्यादा खुशी मुझे इस बात की है कि तुम्हारा बाप यहाँ कभी नहीं आ सकेगा। अब हमें कोई परेशानी नहीं होगी यहाँ।
अच्छा, तो फिर आपने झूठ क्यों कहा कि वो कड़ा मेरा है? उस कड़े पर जोया लिखा हुआ था और आपने कहा कि वो मेरा है।
कहां से आ रही हो तुम? तुमने आज फिर सोया, मैं क्या करूं तुम्हारा? अगर नबील तुम्हें इस हालत में देख लेता तो क्या होता? क्यों हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला रही हो?
नबील, नबील कहाँ था मम्मी?
यहीं पर था, अभी अभी गया। लेकिन तुम मुझे बताओ ये सब कुछ कब तक चलेगा? आने दो अपने डैड को, बताती हूँ ये सारे कारनामे तुम्हारे। उठो उठो, दफा हो जाओ अपने कमरे में, उठो। या अल्लाह, मेरी तरबियत में कहाँ कमी रह गई? या अल्लाह, तो मुझे मेरी किन गुनाहों की सजा दे रहा है। या अल्लाह, इसको हिदायत दे।
मैंने अपनी बेटी को देख ही लिया, कितनी प्यारी है मेरी बेटी।
सर बस कर दें, I think बहुत हो गया है। वैसे भी मैं मॉडल नहीं हूँ, आप क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं?
एक तो तुम मुझे सर कहना बंद करो, तुम मुझे भाई भी बोल सकती हो।
भाई? लेकिन सर।
फिर सर? लेकिन वेकिन कुछ नहीं, मुझे मामा ने बताया था जिस तरह तुमने अपनी जान खतरे में डाली उनके लिए, तुम हमारी मेहमान हो और मेरी बहन भी। अच्छा एक मिनट बैठो और कैमरे की तरफ देखो। अच्छा बैठो तो सही, थोड़ा सा मुस्कुराओ, जरा खुल के मुस्कुराओ जैसे तुमने गोल किया। ये चीज से चीज। Good, actually they are nice.
बस।
अच्छा लास्ट तस्वीर, बाय बाय की तरह हाथ हिलाना जरा।
ऐसे?
हाँ। Oh my God, so nice. See?
Nice, आपने तो बहुत अच्छी पिक्चर्स खींची हैं।
Thank you.
ये वाली भी।
हाँ। अरे नबील, तुम कब आए?
मैं अभी थोड़ी देर पहले जब तुम दोनों बातें कर रहे थे।
लगता है जोया अभी तक तैयार नहीं हुई, इसलिए तुम यहाँ आ गए।
किसकी पिक्चर देख रहे थे?
ये देख, तेरा दोस्त कितना अच्छा फोटोग्राफर है।
इतनी भी खास नहीं है। वो जो तुमने कल बिल्ली की पिक्चर ली थी ना, वो ज्यादा अच्छी थी।
अगर इतनी ही बुरी है तो आप देख क्यों रहे हैं?
यार तू भी ना, क्यों तंग करता है इसे?
हम्म, वैसे अच्छी है पिक्चर,
है ना? स्माइल देख।
मॉडल? मैं कोई मॉडल वॉडल नहीं हूँ, वो तो फरहान भाई ने कहा इसीलिए पिक्चर्स बनवा ली थी।
अच्छा, तो इसका मतलब फरहान भी जो भी कहेंगे आप करेंगी?
हाँ, क्योंकि फरहान भाई एक अच्छे इंसान हैं और भाई की तरह हैं, उनकी बात मानने में कोई बुराई नहीं है। क्या अब आप ऐसे क्यों देख रहे हैं मुझे?
हाथ क्यों पकड़ा है मेरा? हाथ छोड़े नबील, मेरा हाथ छोड़े। मैं क्या
नबील, नबील किधर हो यार? I am ready. Salma,
जी छोटी बेगम साहिबा।
नबील को देखेगी?
नहीं, अभी तो वो यहीं बैठे थे।
ठीक है तुम जाओ।
जी।
नबील क्या करें, मेरा हाथ छोड़े, मैं कह रही हूँ। नबील, नब, नबील।
क्या किया तुमने? ये जानबूझ के किया ना तुमने,
हाँ तो खुद ही तंग कर रहे थे आप मुझे।
तो इसका मतलब है कि तुम पानी फेंक दो मुझ पे।
आहिस्ता, मैं बहरी नहीं हूँ, ठीक ठाक सुनता है मुझे। ओके I am sorry, मैं ड्राई कर लेती हूँ।
नहीं रहने दो, it's okay.
ये क्या हो रहा है यहाँ? और ये तुम्हारी शर्ट कैसे गीली हुई है नबील?
ज़ोया कुछ नहीं, बस थोड़ा सा पानी गिर गया।
ये सब कुछ तुमने किया है ना?
नहीं, इसमें इनकी अपनी गलती है।
तुमने फिर से अपनी जुबान चलाना शुरू कर दी। माफी मांगो।
माफी?
ज़ोया ये उसकी गलती की वजह से नहीं हुआ, जस्ट पानी गिरा है, कुछ भी नहीं हुआ।
मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी जब तक ये तुमसे माफी नहीं मांगेगी।
ज़ोया रहने भी दो ना, मैं कह रहा हूँ कुछ नहीं हुआ, उसकी गलती नहीं है। तुम चलो मैं तुम्हें बताता हूँ।
कैसे रहने दूं नबील? इस घर में हर एक को मेरा हुक्म मानना पड़ता है। मैं किसी की नाफरमानी बर्दाश्त नहीं करूंगी। तुम नबील से माफी मांगोगी, फिर जिस कच्ची आबादी से आई हो वहीं वापस जाओगी।
ज़ोया
क्या हुआ छोटी बीबी?
अपनी बेटी से कहो नबील साहब से माफी मांगे। बदतमीजी की है इसे नबील से। ये तरबियत की है तुमने अपनी बेटी की।
मेरी अम्मी से जरा तमीज से बात करो।
क्या कहा तुमने?
नूर रुको, माफी मांगो ज़ोया बीबी से अभी।
अम्मी लेकिन अम्मी मैंने
नूर माफी मांगो, मैं कह रही हूँ माफी मांगो।
माफी चाहती हूँ।
चलो तुम मेरे साथ चलो।
चलो फरहान की कोई शर्ट देती हूँ, पहन लो।
ज़ोया बीबी ठीक कह रही है, मैंने तुम्हारी तरबियत ठीक नहीं की, इसीलिए तुम ये सब कर रही हो।
अम्मी आप पूछेंगे भी नहीं कि आखिर हुआ क्या था?
नहीं, इसकी जरूरत नहीं है। ज़ोया बीबी के सामने तुम्हारी जिद ये साबित कर रही है कि गलती तुम्हारी है।
अम्मी ऐसा नहीं है।
मैं सब जानती हूँ नूर, बस तुम अपने आप को ठीक कर लो। मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था कि इन सब लोगों के साथ बहस मत किया करो, लेकिन तुम मेरी एक नहीं सुनती हो।
अम्मी मैं तो उनसे उनसे कह रही थी कि
बस नूर, आइंदा मैं तुम्हें उनसे बहस करते हुए ना देखूं।
ये रिश्ते जो पास मेरे हैं वो कब तक साथ मेरे हैं। अब चारों तरफ बेबसी है और दर्द के घेरे हैं।
क्या हुआ? अब तुम्हारा मुंह क्यों खराब है?
कुछ नहीं,
तो फिर खामोश क्यों हो?
म्यूजिक प्ले कर दो।
नहीं, मुझे गाने नहीं सुनने, मुझे तुमसे बातें करनी।
अच्छा चलो तुम करो बात, मैं सुन रहा हूँ।
नबील, मैं सोच रही थी कि हमें शादी कर लेनी चाहिए।
इतनी जल्दी?
तुम्हें ये जल्दी लग रही है? बचपन से हमारा रिश्ता तय है।
जोया, मुझे लगता है कि हमें अभी भी थोड़ा सा वक्त लेना चाहिए।
तुम्हें मुझसे शादी करने के लिए और वक्त चाहिए?
मेरा वो मतलब नहीं है जोया।
तो फिर क्या बात है?
देखो, अभी मैंने एजुकेशन कंप्लीट की, अपनी बिजनेस स्टार्ट किया है, मुझे स्टेबल होने में थोड़ा सा वक्त तो लगेगा ना।
ओह, बिजनेस की बात तो उसमें तो मैं तुम्हारा साथ दूंगी ना।
जोया, तुम नहीं समझ रही मेरी बात।
नबील, मैं सब समझ रही हूँ। पता नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि तुम मुझसे शादी करना ही नहीं चाहते।
क्या बोल रही हो तुम?
गाड़ी रोको।
लेकिन क्यों?
मैंने कहा गाड़ी रोको नबील।
लेकिन क्यों?
मुझे अब तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना।
क्या बेवकूफों वाली बात कर रही हो तुम?
Nabeel, I said stop the car, वरना मैं कूद जाऊंगी।
तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? पागल हो गई हो तुम? ये क्या हरकत की?
हाँ, मैं पागल हो गई हूँ तुम्हारे लिए।
मेरी बात सुनो, तुमने जो भी करना है ना घर जाके कर लेना, यहाँ चुप करके बैठी रहो तुम।
लगता है तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई।
जोया, जोया, जोया ये क्या हरकत थी यार, अगर तुम्हें लग जाती तो।
मैंने तुम्हें पहले ही कहा था नबील की गाड़ी रोको, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं सुनी।
यार मुझे लगा कि तुम मजाक कर रही हो।
मेरी बातों का मजाक मत किया करो, मैं जो कहती हूँ मैं कर भी सकती हूँ।
जोया एक तो तुम बात बात में मूड खराब कर लेती हो अपनी।
बस नबील,
अब कहाँ जा रही हो?
मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना, मैं खुद चली जाऊंगी।
जोया, जोया,
जाओ नबील।
जोया।
करते रहो कॉल नबील। तुम समझते क्या हो खुद को? अब तुम्हें मेरे पीछे आना होगा। नहीं करनी तुमसे बात। क्यों आए हो यहाँ?
आपके लिए जूस लाई हूँ, आप इस टाइम जूस पीती हैं ना?
दफा हो जाओ यहाँ से, कुछ नहीं चाहिए मुझे। तुमने सुना नहीं? मैंने कहा दफा हो जाओ यहाँ से।
ध्यान से, ये दे दें मुझे। खाला अब जाकर चेक करें।
अच्छा बेटा, मैं ऑन करती हूँ।
नूर, नूर, क्या हुआ नूर, तुम ठीक तो हो?
इतनी हिम्मत, आज मैं इसे नहीं छोड़ूंगी।
ठीक हूँ मैं। आ,
मुझे लगता है कि तुम चल नहीं पाओगी।
कोई कोई ज़रूरत नहीं मुझे तुम्हारी मदद की, चली जाऊंगी मैं।
मेरी मदद की ज़रूरत नहीं है तुम्हें।
हम्म, मैं अपनी मदद खुद कर सकती हूँ।
अच्छा, फिर से सोच लो,
सोच लिया, छोड़ो।
फिर सोच लो,
सोच लिया है,
पक्की बात है।
पक्का।
चलो। कभी कभार ना इंसान को किसी का सहारा ले लेना चाहिए। अब जिद छोड़ो, चलो मेरे साथ, मुझे मदद करने दो। जूते पहन लो।
नहीं, हाथ हाथ नहीं लगा।
ज़्यादा दर्द है, दुख रहा है? चलो जूते छोड़ो, चलो। चलो। वैसे किसने कहा था कि सीढ़ी से छलांग मार दो?
मैं तो उनकी मदद कर रही थी।
सबकी मदद करती हो तुम। हाँ?
क्या हो रहा है? दूर हटो मेरे नबील से। छोड़ो मेरा हाथ नबील, आज मैं इसे सबक सिखा कर आऊंगी।
ज़ोया, इसकी कोई गलती नहीं है। क्या हो गया तुम्हें?
तुम इसकी तरफदारी मत करो। और ये तुम लोग इस तरह क्यों चल रहे थे?
तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? ऐसा कुछ नहीं है जो तुम सोच रही हो। मैं मेरे साथ चलो तुम।
तो मेरे सामने से नबील, तुम समझती क्या हो? आज मैं इसे सबक सिखा कर
ज़ोया, मेरी बात सुनो तुम, कान खोल के मेरी बात सुनो। ये सीढ़ियों से गिरी है, मैं इसको सिर्फ कमरे तक लेके जा रहा हूँ, उसको चोट लगी है और कुछ भी नहीं है।
So what नबील, मर जाइए।
चलो नूर।
ये तुम्हारे करीब आने के लिए नाटक करती है। तुम्हें
ज़ोया चलो मेरे साथ, चलो
तुम्हें तो मैं छोड़ूंगी नहीं।
चलो।
तुम उसकी मदद क्यों कर रहे थे? वो तुम्हारे करीब है, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है नबील।
देखो ज़ोया, तुम गलत समझ रही हो। मैं सिर्फ और सिर्फ उसकी मदद कर रहा था, लेकिन जो तुमने उसके साथ किया वो ठीक नहीं है।
तुम उसकी साइड ले रहे हो?
हाँ, क्योंकि गलती तुम्हारी थी।
तुम उस दो टके की लड़की के लिए मुझे गलत बोल रहे हो?
ज़ोया, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें सिर्फ और सिर्फ ये समझा रहा हूँ कि जो तुमने किया वो ठीक नहीं था।
तुम्हें मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, मैं सब समझती हूँ नबील। ये छोटे लोग इसी तरह हम जैसों को अपने जाल में फंसाते हैं।
ज़ोया, मैं तुम्हें बार बार ये बात बता चुका हूँ कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी। मैंने ही कहा था कि उसकी मदद कर देता हूँ, वो तो मदद लेने के लिए तैयार भी नहीं थी। तुम खाम खां क्यों उस बेचारी पे इल्जाम लगा रही हो?
अच्छा, तो अब वो तुम्हारे लिए बेचारी हो गई? नबील, तुम अपनी बातों से मेरा खून जला रहे हो, इसलिए अच्छा होगा कि तुम उस लड़की का नाम मेरे सामने मत लो। और प्लीज जाओ यहां से।
हाँ? हाँ?
मैंने कहा जाओ यहां से, मुझे इस वक्त तुमसे कोई बात नहीं करनी।
ज़ोया,
नूर, क्या हुआ है तुम्हें?
वो मैं सीढ़ी से गिर गई।
सीढ़ी से गिर गई? कौन सी सीढ़ी?
रजिया खाला की मदद कर रही थी बल्ब लगाने में।
तुम्हें क्या जरूरत थी ये सब कुछ करने की? किसी और से कह दिया होता।
अम्मी, अभी मैं वैसे ही बहुत गुस्से में हूँ, प्लीज।
क्यों, क्या हुआ है?
आप जानती हैं वो जोया है ना, उसने फिर मुझे।
तुमने ही जोया बीबी से बदतमीजी की होगी। नूर, मैंने तुम्हें मना भी किया था कि तुम जोया बीबी से बात नहीं करोगी।
अम्मी क्या हो गया है, पहले सुन तो लें उसने किया क्या है।
गलती तुम्हारी ही है नूर, तुम्हें नबील साहब को मना करना चाहिए था।
अम्मी मैंने तो उन्हें मना किया था, लेकिन फिर वो जोया वो वो मुझ पर हाथ उठाने वाली थी। वो तो अच्छा हुआ नबील सर ने रोक लिया। अम्मी हम अब यहाँ नहीं रह सकते। वो जोया है ना, वो हमें हकीर समझती है। उसे लगता है कि हम उसके सहारे के मोहताज हैं।
नूर बस, ऐसे बिना जाने किसी पर तोहमत लगाना अच्छी बात नहीं होती। जोया बीबी ने ऐसा भी कुछ नहीं किया। हाँ, वो थोड़ी जज्बाती हैं, उन्हें गुस्सा जल्दी आ जाता है, लेकिन वो दिल की बहुत अच्छी हैं।
अम्मी क्या हो गया? इतना सब सुनने के बाद भी आप जोया की तरफदारी कर रही हैं?
मैं कोई तरफदारी नहीं कर रही। अच्छा, मुझे किचन में जरा काम है, मैं वहां जा रही हूँ।
नूर, क्या हुआ? तुम ऐसे क्यों चल रही हो?
जी वो सीढ़ियों से गिर गई थी तो पैर पर मोच आ गई।
तो बेटा तुम्हें आराम करना चाहिए ना। खाना किसके कमरे में लेके जा रही हो?
बड़ी बेगम साहिबा के लिए।
ये मुलाजिम कहाँ है जो तुम ये सारे काम कर रही हो?
आंटी वो सलमा छुट्टी पर है और रेहाना फरहान साहब का कमरा साफ कर रही है, इसलिए मैंने कहा मैं ले जाती हूँ।
तुम इस घर की मुलाजिमा नहीं हो, ये सब काम तुम्हारे करने के नहीं है। परवीन, ये सब क्या हो रहा है? नूर की हालत तुम्हारे सामने है, तुमसे ये काम क्यों करवा रही हो? ये लो तुम और अम्मी के कमरे में देख आओ।
नूर, तुम्हें ये सब करने के लिए किसने कहा है?
वो अम्मी, मैं और रेहाना आपको पूरे घर में ढूंढ रहे थे, आप मिली नहीं, इसलिए मैंने कहा मैं ले जाती हूँ।
परवीन, तुम नूर को क्यों डांट रही हो? ये सब मामला तुम्हें खुद देखने चाहिए, इसमें उस बच्चे का क्या कसूर है? जाओ तुम खाना दे के आओ। तुम चलो मेरे साथ, इस पर कुछ लगाना पड़ेगा।
आंटी आप मेरी फिक्र मत करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
ऐसे कैसे? जब तक कुछ लगाओगी नहीं तो ठीक कैसे होगी? चलो मेरे साथ, आराम से।
लैला, तुम्हारा नूर के लिए फिक्र करना तो बनता है। नूर तुम्हारी बेटी जो है, इसी तरह मुझे भी अपनी बेटी की फिक्र है, लेकिन ये सब मैं तुम लोगों को नहीं बता सकती।
अब ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है? और तुमने अपने कमरे में आराम करना है, बिल्कुल हिलना नहीं यहाँ से। क्या हुआ? रो क्यों रही हो? दर्द हो रहा है बहुत?
नहीं।
तो फिर क्यों रो रही हो?
आंटी आप इतनी अच्छी क्यों हैं? मेरी इतनी फिक्र क्यों करती हैं?
क्योंकि तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, इसलिए तुम्हारी फिक्र करती हूँ।
मेरे दर्द का एहसास जो मेरी माँ को होना चाहिए वो आपको हो रहा है।
ऐसी बात नहीं है, तुम्हारी अम्मी को भी तुम्हारा एहसास है, मैं जानती हूँ, लेकिन अब तुमने अपना ख्याल खुद रखना है। हम्म। अच्छा, अब तुम सो जाओ, मैं चलती हूँ, आराम करो, लेट जाओ।
छोटी बेगम साहिबा,
क्या है?
आप बाहर जा रही हैं?
हाँ।
कहाँ जा रही हैं?
क्या कहा तुमने? दोबारा बोलो।
छोटी बेगम साहिबा, आप बाहर ना जाएं, आप जवान हैं, रात देर तक आपको बाहर नहीं रहना चाहिए।
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ये बात करने की?
मैं मैं तो सिर्फ आपको समझा रही हूँ जी।
तुम इस घर में सिर्फ एक नौकरानी हो, मेरी माँ नहीं। अपनी औकात में रहो और दोबारा मेरी जिंदगी में दखल मत देना, समझी तुम?
मैं ही तुम्हारी माँ हूँ, मैं ही तुम्हारी माँ हूँ। जोया बीबी, जोया बीबी संभाले खुद को।
जोया, क्या है ये सब? क्या हाल बना रखे तुमने?
मम्मी प्लीज, मुझे सोना है।
तुम सारी हदें पार कर रही हो। मेरी खामोशी का बहुत फायदा उठा लिया तुमने।
बेगम साहिबा,
Zoya बीबी की हालत तो देखिए, आपको इस वक्त इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए।
परवीन तुम चुप कर, मत बोलो इस मामले में।
बेगम साहिबा, मैं तो इसलिए बोल रही हूँ, इस वक्त आप जो भी बोलेंगी ना जोया बीबी को समझ नहीं आएगी। देखिए ये सही तरह से पाँव पे तो खड़ी हो नहीं पा रही।
इसकी इन्हीं हरकतों ने परेशान करके रख दिया मुझे।
बेगम साहिबा मेरी बात मान लेना, जोया बीबी की तबीयत ठीक नहीं है।
होश करो जोया, होश
छोड़े मुझे मम्मी।
ले जाओ परवीन इसको इसके कमरे में, इससे पहले कि मेरा गुस्सा बेकाबू।
क्या हाल बना रही है अपना। मेरी बच्ची, मेरी बेटी, क्यों करती हो ये सब? मैं तुम्हें इस हाल में नहीं देख सकती।
बस कर दो नूर, तुम कुछ ज्यादा ही बोलने लगी हो।
हाँ अम्मी, क्योंकि जब मेरे पैर में चोट लगी तो आपको जरा भी फिक्र नहीं हुई, और जोया जब वो रात भर घर नहीं आई तो आप पूरी रात एक पल के लिए भी चैन से नहीं बैठी।
वो इसलिए नूर कि उसकी तरह अगर तुम भी रात भर घर से बाहर रहती ना तो मैं तुम्हारे लिए भी परेशान होती, क्योंकि लड़की जात का रात भर घर से बाहर रहना अच्छी बात नहीं होती।
अम्मी।
खुशियां दा नूर बुझिया। कैसा ये नसीबा मेरा लिखिया वे रब्बा, हर वेले मैनू दर्द ही मिलिया। होया की कसूर मैं तो तू ही मैनू दस दे, क्यों मेरी खुशियां दा नूर बुझिया।
बड़ी बेगम साहिबा, आपने बुलाया था मुझे?
हाँ, कौन हो तुम?
जी मैं समझी नहीं, आप क्या कह रही हैं?
मेरा मतलब है कि तुम यहाँ आने से पहले ही हमें जानती थी।
जी नहीं नहीं तो।
अच्छा ठीक है, ये रात को तुम जोया के कमरे में क्या कर रही थी?
वो जी मैं तो उनको उनके कमरे तक छोड़ने गई थी।
मैंने तुम्हें पहले भी कहा है कि तुम जोया से दूर रहा करो, आइंदा इस बात का ख्याल रखना। अब जाओ यहाँ से।
मैं आपको चाय देती हूँ।
अच्छा आंटी, मुझे इजाजत दें, मैं चलता
ठीक है बेटे, आप जाओ, लेकिन अपना ख्याल रखना। हाँ
हूँ। जी आंटी, वो आपने जोया के लिए डायमंड रिंग का ऑर्डर दिया था, क्या वो आपने रिसीव कर लिया?
उफ, अच्छा किया तुमने याद करवा दिया, मेरे तो दिमाग से ही निकल गई थी ये बात। आम, तुम ला दोगे क्या?
आंटी मैं मैं आपको ला तो दूंगा, लेकिन मुझे ज़रूरी काम है, पता नहीं मैं वापस आ पाऊंगा या नहीं।
आ, मैं ऐसे करती हूँ, मुलाजमा को तुम्हारे साथ भेज देती हूँ, क्योंकि ड्राइवर भी छुट्टी पर है, वरना मैं खुद चली जाती। तुम मुलाजमा को देकर भिजवा देना।
आंटी ये कैसी बातें कर रही हैं आप? मुलाजिमा पे इतना ट्रस्ट हम कैसे कर सकते हैं?
अरे बेटे, रिहाना हमारी बहुत पुरानी मुलाजमा है।
नहीं आंटी, मुलाजिमा पर इतना ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। अगर रिंग कहीं गिर गई तो क्या करेंगी आप? आप एक काम करें, आप नूर को मेरे साथ भेज दें।
हाँ ये ठीक कहा। नूर बेटा, तुम अदील के साथ जाके अंगूठी ले आओ।
आंटी मैं?
बेटा चली जाओ।
जी ठीक है,
प्लीज।
खुदा हाफिज़ आंटी।
अल्लाह हाफिज।
हेलो,
जोया कहाँ पर हो तुम?
मैं घर पर हूँ नबील।
जोया तुम अभी तक घर पर हो? मैं तुम्हें लेने के लिए आया था यार। तुमने काम वाली को कह के भेज दिया कि तुम्हें टाइम लगेगा, मैं खुद आ चुकी हूँ। कितनी देर लगेगी? मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ।
आ, हाँ वो एक्चुअली मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या पहनूं, इसलिए थोड़ी देर हो गई।
अच्छा जल्दी आओ।
Okay bye. अभी तो तुम्हें मेरा और इंतजार करना पड़ेगा मिस्टर नबील, इतनी आसानी से तो मैं भी नहीं मानूंगी।
वो आपने मुझे बताया नहीं कि हम यहाँ क्यों आए।
तुम एक काम करो, तुम अंदर बैठ के चाय शाय पियो, मैं बस एक जरूरी काम है निपटा लूं, फिर हम चलते हैं।
नूर,
अस्सलाम वालेकुम। आप यहाँ?
वालेकुम अस्सलाम। हाँ मैं जोया के साथ खाना खाने के लिए आया हूँ, उसी का इंतजार कर रहा हूँ। मगर तुम यहाँ पर?
वो मैं अदील सर के साथ आई थी।
अदील, अदील तुम्हें यहाँ पे लेके आया है?
नहीं वो नहीं वो दरअसल लैला आंटी को कुछ काम था तो उन्होंने कहा कि मैं अदील सर के साथ चली जाऊं। हम यहाँ आए तो अदील सर ने कहा कि मैं यहाँ वेट करूं, वो कुछ काम से गए।
चलो सही है, मैं अदील को कॉल करता हूँ, तुम बैठो, वेट करो, मैं आता हूँ।
अरे यार, लगता है नूर ने बता दिए कि मैं यहाँ पे हूँ। हेलो।
अदील तुम यहाँ पर आ रहे थे, तुमने मुझे बताया भी नहीं।
अरे भाई मैं एक जरूरी काम से आया था। वैसे आपको कैसे पता चला कि मैं यहाँ पे हूँ?
नूर मेरे साथ बैठी हुई है, तुम उसको भी साथ ले आए हो।
अच्छा, अरे ये तो बहुत अच्छी बात। थोड़ा सा वक्त आप नूर के साथ गुजार लें जब तक जोया नहीं आती।
अदील मजाक मत करो, तुम अच्छी तरह से जानते हो जोया को।
तुम्हें यहाँ पे नहीं आना चाहिए था।
अरे आप परेशान मत, मैं बस कुछ ही देर में आ जाऊंगा और फिर हम चले जाएंगे।
अच्छा ठीक है, जल्दी आओ, मैं वेट कर रहा हूँ।
मैं बस अभी आया।
यार अब सॉरी मैडम, सॉरी। जाओ यार। अब इसका क्या करें?
ये वॉश करना पड़ेगा।
चलो।
ये ज़ोया अभी तक आई क्यों नहीं? मुझे लगता है उसे मुझे खुद फोन करके बुलाना होगा।
एक्सक्यूज मी, यहाँ पर मिस्टर नबील के नाम से एक रिजर्वेशन होगी।
जी मैम, जी मैम, इनका फर्स्ट फ्लोर पे इनका टेबल रिजर्व है।
Okay, thank you.
Thank you.
अब मजा आएगा।
Excuse me, यहाँ पर एक टेबल था नबील के नाम से। Thank you. Excuse me.
Yes ma'am.
यहाँ कोई आया था क्या?
जी मैम, यहाँ पर एक सर बैठे हुए थे,
लेकिन यहाँ तो कोई नहीं है।
वो किसी लेडी के साथ थोड़ी देर पहले यहाँ पर बैठे हुए थे, फिर उन्हीं के साथ यहाँ से चले गए।
क्या क्या कहा तुमने? तुम्हारा मतलब है कि वो किसी लेडी के साथ है यहाँ?
जी मैम।
क्या बकवास है।
जी,
नबील के साथ कोई लड़की कैसे हो सकती है? सुने, ये टेबल उसने मेरे लिए रिजर्व करवाई थी।
ये तो मुझे नहीं पता मैम, पर वो किसी लड़की के साथ यहाँ पर आए थे और बिना कुछ ऑर्डर के वो यहाँ से चले गए।
ओके, किसी लड़की के साथ?
जोया,
क्या हुआ?
जोया की कॉल है, मेरा ख्याल है वो आ गई है।
हाँ, वो आपका इंतज़ार कर रही होगी, आप जाएं।
नहीं ठीक है, मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ पहले।
मैंने आपसे पहले ही कहा था मैं चली जाऊंगी, आप जाएं, वो वेट कर रही होगी आपका।
इसने कहाँ से देख लिया?
अब क्या हुआ?
हाँ, जोया का टेक्स्ट है, मेरा ख्याल है उसे शक हो गया कि मैं तुम्हारे साथ हूँ।
देखा, मैंने पहले ही कहा था मैं चली जाऊंगी, आपको आने की ज़रूरत नहीं है। आप आप जाएं जोया के पास।
नहीं, अब नहीं मिलूंगा मैं उससे। चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ।
श्योर।
हाँ हाँ चलो।
ये लोग कहाँ जा रहे?
अदील, तुम?
अरे जोया, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
मैं तो यहाँ नबील से मिलने आई थी। वो कहाँ है?
नबील से मिलने आई थी। वो जा रहा है किसी लड़की के साथ।
किसी लड़की के साथ था?
हाँ ना, देख लो।
स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है
क्या हुआ?
गाड़ी? स्टार्ट नहीं हो रही, तुम परेशान ना हो जाएगी। हो जाओ स्टार्ट।
हो गई। वैसे हम यहाँ क्या कर रहे हैं? अब तक घर क्यों नहीं गए?
डर रही हो तुम? फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हें कहीं भगा के नहीं लेके जाऊंगा।
आप मुझे भगा भी नहीं सकते।
अच्छा, और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है?
बस क्योंकि आप ऐसे नहीं हैं।
थोड़ी देर में चलते हैं घर। अभी जोया गुस्से में होगी, पता नहीं घर में उसने क्या हंगामा डाला होगा।
हम्म और मुझे डर है कि कहीं उस हंगामे में मैं ना फंस जाऊं। एक काम करें ना, आप मुझे कहीं ड्रॉप कर दें, मैं वहां से खुद घर चले जाऊंगी।
रास्ते में ड्रॉप करता मैं तुम्हें घर तक छोड़ के आऊंगा ना।
मेरी फिक्र कर रहे हैं आप?
मैं अपनी फिक्र कर और फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हें छोड़ आऊंगा।
हम्म
अरे जोया बीबी, आप मेरे कमरे में?
कहाँ है वो?
कौन?
कहाँ है तुम्हारी बेटी?
वो तो लैला बीबी के किसी काम से गई हैं जी।
झूठ मत बोलो, बताओ मुझे कहाँ है वो?
मैं सच कह रही हूँ जी, वो अभी तक वापस नहीं आई। हुआ क्या है? आ, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं?
आज उस दो कौड़ी की लड़की की वजह से मेरी बेइज्जती हुई है। मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। मैंने उसे मना भी किया था कि नबील से दूर रहो, मगर उसे मेरी बात समझ में नहीं आई। अब उसे उसके किए की सजा मिलेगी, समझी तुम?
जाने कैसा किस्मत का सफर, किसे कहाँ ले जाए किसको है खबर।
क्या बदतमीजी है, क्या बदतमीजी है ये।
ओए, क्या कर रहे हो सब कुछ? निकलो यहाँ से।
ओए, ज्यादा हीरो बनने की जरूरत नहीं, इधर ही हीरोगिरी निकाल दूंगा।
इससे बात कर, तू जानता नहीं मुझे।
नबील छोड़ो, पीछे हटो, छोड़ो, चलो चलो यहाँ से, मैं कह रही हूँ ना चलो।
आया माही सही। ओए डर गया क्या?
नबील नहीं, नबील दफा करो, नबील, नबील, नबील छोड़ो, नबील हटो यहाँ से, हटो।
छोड़ो उसे, छोड़ो उसे, छोड़ो, हटो, छोड़ो उसे, हटो यहाँ, हटो। नबील, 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 तुम ठीक हो नबील? नबील, नबील। डॉक्टर, अब नबील कैसे हैं? वो ठीक तो है ना?
वो आई सी यू में है, बस अब दुआ कीजिए।
ये कौन है?
नूर है ये, नबील के साथ थी जब वो रेस्टोरेंट से निकला था।
मेरा बेटा कहाँ है?
वो आई सी यू में है, पहले से बेहतर है।
ये सब कैसे हुआ? मेरे बेटे को गोली कैसे लगी?
जी वो आप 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 मुझे वहां छोड़कर कहाँ चले गए थे?
अच्छा, तुम्हें तो मैंने वहां रुकने का बोला था और तुम तो नबील के साथ ही निकल गई हैं।
आपको मुझे वहां लेकर ही नहीं जाना चाहिए था। मैंने कितनी देर आपका वेट किया लेकिन आप वापस ही नहीं आए। अब अब देखा आपने नबील सर के साथ क्या हो गया।
क्या हुआ? कितनी मासूम हो तुम। ये जो कुछ हुआ है ना सब तुम्हारी वजह से हुआ है, समझी तुम?
मेरी वजह से? ये आप क्या कह रहे हैं?
मेरी बात ना कान खोल के सुनो, अगर मेरे भाई को कुछ हुआ ना तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, समझी? वेट कर रही थी।
जाने कैसी खता हुई, क्यों मुझको ये सजा मिली, जितना सुलझाऊं उलझती है मोहब्बत की पहेली।
कैसे है मेरा बेटा?
मैं ठीक हूँ अम्मी, आप फिक्र ना करें।
पर बेटा तुम्हें ये गोली लगी कैसे? नबील बेटा लेटे रहो, खुद को तकलीफ में मत डालो।
भाई नूर नूर कहाँ पर है?
बाहर है।
उसे कुछ हुआ तो नहीं?
हम्म, बिल्कुल ठीक है वो।
तो फिर वो मुझसे मिलने के लिए क्यों नहीं आई? मैंने उसे बुलाया भी है।
पता नहीं,
मुझे मिलना उससे।
वो तो शायद चली गई है।
चली गई है। कहाँ चली गई है? मैंने मिलना तो उससे।
नबील बेटा कहाँ जा रहे हो?
नूर से मिलना।
तुम्हें भी बेड से नहीं उठना चाहिए।
नहीं मॉम, मुझे मिलना है नूर से।
नबील ने सबसे पहले मुझसे मिलने को क्यों कहा? क्या क्या मुझे उससे मिलना चाहिए? नहीं, नबील अब ठीक है, मुझे भी अब घर जाना चाहिए। घर में सब परेशान हो रहे होंगे और फिर लैला आंटी भी इंतज़ार कर रही होंगी।
नबील, नबील रुको, कहाँ जा रहे हो? लेट जाओ,
मैं नूर से मिलने के लिए जा रहा हूँ।
तुम मुझसे बाद में भी मिल सकते हो।
नहीं, मुझे आज ही नूर से मिलना है। आज अदील ने पता नहीं कितनी गलतफहमियां पैदा कर दी है हमारे बीच। इस अदील को तो मैं छोड़ूंगा नहीं।
क्यों? अदील ने क्या किया है?
मॉम, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। आप मेरे साथ चल रही कि नहीं चल रही? पता नहीं, पता नहीं जोया नूर के साथ क्या क्या करे। आप चल रही है कि नहीं चल रही मेरे साथ? या मैं खुद चला जाऊँ?
कहाँ थी तुम? कहाँ थी तुम? कहाँ थी?
जोया क्या कर रही हो? जोया छोड़ो उसे,
छोड़ दे दादी मुझे। ये तो जोया के चीखने की आवाज है।
लैला बीबी, मुझे लगता है जोया बीबी नूर पर चिल्ला रही हैं।
चलो देखते हैं।
छोड़े दादी मुझे, छोड़े।
क्या हो गया मेरी बच्ची को? रुक जाए जोया बीबी, जोया बीबी रुक जाए।
क्या हो गया तुम्हें? तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? ये क्या किया तुमने? ले जाओ इसको फरहान ऊपर।
मुझे मैं से नहीं छोड़।
अम्मी क्या क्या हो गया? अम्मी आंटी देखिए ना, अम्मी के सर से खून निकल। अम्मी अम्मी अब ठीक तो है ना? उठे
परवीन होश करो। परवीन तुम ठीक हो ना?
आंटी उठा के उठाओ उसे। अम्मी अम्मी
अम्मी आप एक काम करें, आप अंदर चले, मैं आ रहा हूँ।
लेकिन बेटा
आप जाए ना।
आपको ये चोट जोया की वजह से लगी। आपने मुझे कमजोर कर दिया था, वरना उसकी इतनी हिम्मत कभी ना होती कि आपको हाथ लगाए। अब हम यहाँ रहें या ना रहें, मैं उस लड़की को सबक सिखा कर रहूंगी।
नहीं नूर, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी।
क्यों अम्मी, क्यों नहीं करूंगी? मैं हर चीज बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मेरी माँ पर कोई भी आंच आए।
लेकिन तुम्हारी माँ पर आंच भी तुम्हारी वजह से आई है। जोया ने मना किया था ना कि नबील से दूर रहो, तुम फिर उसके साथ थी।
अम्मी मैं नबील के साथ।
झूठ मत बोलो नूर, अगर तुम नबील के साथ नहीं थी तो उस वक्त वहां क्या कर रही थी?
अम्मी मैं तो लैला आंटी के काम से अदील के साथ गई थी। थोड़ी देर बाद वहां नबील भी आ गया। फिर अचानक मैंने देखा तो पता नहीं अदील कहाँ गायब हो गया था मुझे वहां छोड़कर।
एक और झूठ नूर, तुम एक झूठ को छुपाने के लिए कितने झूठ बोलोगी?
अम्मी मैं कोई झूठ नहीं बोल रही, आप मेरी बात का यकीन क्यों नहीं?
नूर, मैं और कुछ भी नहीं सुनना चाहती। अगर तुम्हें अपनी माँ की जरा सी भी फिक्र है ना, तो आज के बाद तुम कुछ भी ऐसा नहीं करोगी जिससे मुझे तकलीफ हो।
नूर,
आप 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 यहाँ क्या कर रहे हैं? अगर किसी ने आपको देख लिया तो बहुत बड़ा बखेड़ा खड़ा हो जाएगा। पहले ही पता नहीं सब हमारे बारे में क्या समझ रहे हैं।
तो तो देख लेने दो नूर, मैं किसी से डरता नहीं हूँ।
आप नहीं डरते क्योंकि मुसीबत आपके लिए नहीं, मेरे लिए मुसीबत खड़ी होगी। आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था।
नूर, मैं तुम्हारे लिए किसी से भी लड़ लूंगा, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है,
क्यों क्यों नबील, क्यों मेरे लिए खुद को मुश्किल में डालना चाहते हैं आप?
क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ।
बेटा मुझे माफ कर दो, मुझे तुम्हें अदील के साथ नहीं भेजना चाहिए था।
नहीं आंटी, आप क्यों माफी मांग रही हैं? आप तो मेरी बड़ी हैं और बड़े कभी छोटों से माफी नहीं मांगते। आज जो कुछ भी हुआ शायद शायद वो मेरे नसीब में था।
न जाने परवीन ने कौन सी ऐसी नेकी की है जिसे तुम जैसी बेटी मिली। आज से मैं तुम्हारा बहुत ख्याल रखूंगी, किसी को तुम्हारे बारे में एक लफ्ज भी नहीं बोलने दूंगी। और रही बात जोया की, तो वो भी तुम्हें कुछ नहीं कहेगी। आज से तुम भी मेरी बेटी हो, बिल्कुल जोया की तरह।
अदील, अदील,
अरे वाह, आपको ऐसे ठीक देख के बहुत खुशी हुई है। वैसे
दूर हटो मुझसे।
क्या हुआ नबील बेटा?
क्यों किया तुमने सब कुछ?
क्या हुआ भाई, क्या किया मैंने?
तुम तुम नूर को वहां पे क्यों लेके आए थे जब तुम्हें पता था कि जोया वहां पे होगी?
भाई मैं उसको नहीं लेके आया, ये गलत फहमी आपकी, इत्तेफाक था।
तुम्हें पता भी है नूर के साथ क्या किया जोया ने?
रुको नबील,
अरे भाई भाई गिरेबान छोड़ो, वरना।
वरना क्या?
छोड़ो एक दूसरे को, पागल हो गए हो? भाई होकर दुश्मनों की तरह लड़ रहे हो।
अम्मी, अम्मी इससे पूछे कि ये नूर को वहां पे क्यों लेके आया था?
बताओ अदील, ये नबील सच कह रहा है क्या? तुमने वाकई जानबूझकर ऐसा किया है ना?
ये जानता था, ये जानता था कि जोया मुझसे लड़ेगी, ये जानता था कि जोया नूर के साथ क्या करेगी, फिर भी ये लेके आया था, जानबूझ के लेके आया था ये।
<laughs> अरे भाई रोना बंद करो, मैं ही लाया था उसे, क्या कर लोगे?
दूर हटो, दूर हट जाओ। अदील, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। जोया तुम्हारे भाई की मंगेतर है, तुम इन दोनों के दरमियान में आकर लड़ाई करवाना चाहते हो? अगर खुदा ना खास्ता इनकी मंगनी टूट गई तो?
<laughs> My great mother, आपको इसकी बहुत फिक्र है कि जोया की मंगनी ना टूट जाए इससे, लेकिन you don't worry mom, Zoya बहू बन के इसी घर में आएगी, लेकिन दोनों बेटों में से उसे बीवी बना के कौन लाता है, ये बाद में आपको बाद में बताऊंगा।
कहाँ है मेरी पसंदीदा डिश?
ये है चाइनीज डिश, ये मैंने अपने हाथों से बनाई है आपके लिए।
ये क्या बकवास है ये?
ये चाइनीज डिश है, आपको तो चाइनीज बहुत पसंद है ना? और देखिए मैंने इसको मछली में बनाया है।
तुम पागल तो नहीं हो? तुमने ये सब कुछ जानबूझकर किया है ना? तुम्हें पता भी था कि मुझे मुझे फिश पसंद नहीं है, फिर भी तुम ये बना कर ले आई। तुम मुझसे बदला लेना चाहती हो?
नहीं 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 छोटी बीबी, आपको कोई गलत फहमी हुई है।
बताओ मुझे। मुझे कोई गलतफहमी नहीं हुई है। तुम और तुम्हारी बेटी मुझसे बदला लेना चाहते हो।
नहीं नहीं,
तुमने ये खाना अपने हाथों से बनाया ना? खाओ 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 इसे, फिश है, बहुत मजे की है।
ख्याल से छोटी बीबी गिर जाएगा। छोटी बीबी खुदा के लिए, खुदा के लिए।
खाओ इसे, खाओ इसे, खाओ।
ये क्या किया आपने? एक बात याद रखना, दोबारा मेरे मामलात में दखल अंदाजी मत करना, वरना इससे भी बुरा होगा तुम्हारे साथ। और हाँ, अपनी उस बेटी को भी समझा देना कि मुझसे जितना दूर रहेगी उतना ही अच्छा होगा उसके लिए। फिश बनती है।
अम्मी, आप बताएं सबको सच कि जोया ने आपके साथ क्या किया है।
हाँ परवीन बताओ, जोया ने तुम पर खाना गिराया?
नहीं, गलती मेरी थी। जोया बीबी का तो इसमें कोई कसूर नहीं है। इन्हें तो पता भी नहीं था कि मैंने इनके लिए खाना बनाया है। जो इन्हें पसंद नहीं आया तो वो मैं वापस ले जा रही थी, तो मेरी अपनी गलती से ही वो मेरे ऊपर गिर गया।
अम्मी, अम्मी ये आप क्या कह रही हैं?
परवीन तुम सच कह रही हो?
जी मैं सच कह रही हूँ।
अम्मी, ये हमारी इज्जत का सवाल है। आप क्यों सबके सामने मुझे झूठा बना रही हैं? बताएं ना सबको सच क्या है।
नूर तुम चुप हो जाओ और इस तरह जोया बीबी पर इल्जाम मत लगाओ, इसमें उनका कोई कसूर नहीं है।
परवीन मैं
तुम चुप रहो, सारी सच्चाई सामने आ गई। मेरी बेटी जोया ने कुछ नहीं किया।
नूर,
आप
तुम रो रही हो।
नहीं,
तुम जानती हो कि अपनी तकलीफ मुझसे नहीं छुपा सकती, और तुम्हें इस तरह से देखकर मैं और ज्यादा तकलीफ में आ जाता हूँ।
आपको मेरी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
तो तो फिर तुमने क्या सोचा?
किस बारे में?
अपने और मेरे बारे में?
नबील, मैं आपसे पहले भी कह चुकी हूँ, ये सारी बातें अपने दिलो दिमाग से निकाल दें, ये नहीं हो सकता।
नहीं नूर, अब ये मुमकिन नहीं है। मैंने जब से तुमसे इज़हार मोहब्बत की है ना, मैं तुम्हें और भी चाहने लगा हूँ, मैं तुम्हें और ज़्यादा याद करने लगा हूँ। नूर, नूर, नूर प्लीज़ मेरा हाथ थाम लो। हम दोनों साथ चलेंगे ना तो हमारे कदम कभी भी डगमगाएंगे नहीं।
नहीं हो सकती नबील, कभी नहीं हो सकती। जब दोनों के रास्ते अलग हैं तो मंजिल एक कैसे हो सकती है? नहीं हो सकता ये।
नूर,
नबील मेरा हाथ छोड़ें, मैंने कहा मेरा हाथ छोड़ें। नबील हाथ छोड़ें। क्या क्या हुआ नबील, आप ठीक तो है ना? आपके हाथ से तो बहुत खून बह रहा है, चोट लग गई आपको नबील। चले मेरे साथ, मैं आपको पट्टी कर देती हूँ।
वो मैं कह रहा था कि मेरी बात सुनो।
आप चुप करें, चले मेरे साथ, मैं पट्टी करूंगी, बाद में बात करेंगे। चले।
मैं नहीं चाहूंगा।
क्या बच्चों वाली बातें कर रहे हैं आप? आपके हाथ पे इतनी चोट लगी, आपको दर्द हो रहा होगा ना। आप आप चले मेरे साथ, मैं पट्टी करूंगी आपकी।
मैंने कहा है ना कि मैं नहीं चाहूंगा।
क्या हो गया आपको? क्या चाहते हैं आप?
तुम्हें तुम्हें चाहता हूँ।
आपका दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा। अभी और इसी वक्त मेरे साथ चलें, मुझे आपके हाथ पे पट्टी करनी है। चलें। नबील, दर्द तो नहीं हो रहा? अब ठीक है।
आप मुझे ऐसे क्या देख रहे हैं?
इंसान को जिससे मोहब्बत हो जाए ना, बस उसी को देखते रहता है। मैं जानता हूँ कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो।
ऐसा कुछ नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं।
मेरी आंखों में देखो और फिर बताओ।
नहीं है ऐसा कुछ। और आप प्लीज हाथ छोड़ें मेरा।
नहीं, मुझे जानना है, मुझे बताओ।
नबील, आप ये ठीक नहीं कर रहे।
मुझे ये सब कुछ गलत भी नहीं लग रहा।
नबील, कहाँ थे तुम?
मैं आ, फरहान को ढूंढ रहा था, कमरे में नहीं अपने, तो उसको देखने के लिए जा रहा हूँ।
और ये चोट तुम्हारे हाथ पर कैसे लगी?
वो रॉड के ऊपर हाथ आ गया था, अभी पट्टी की है मैंने।
मैं सब समझ गई कि सब कुछ उस नूर की वजह से हुआ है ना। आज मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी।
जोया नूर की वजह जोया नूर की वजह से नहीं हुआ।
अब ये रोना धोना क्यों शुरू कर दिया है?
मुझे समझ नहीं आ रही आप हमेशा मेरे साथ ऐसा क्यों करती हैं?
तुम्हें समझ में आएगा भी नहीं।
जोया छोड़ दो।
लो आ गई वो। नूर, ये जो भी हो रहा है ना, सब तुम्हारी वजह से हो रहा है। अब वो आएंगी तो तुमने उनसे माफी मांगनी है, और अगर वो ना माने तो तुमने उनके पैरों में गिर जाना है।
ये कैसी बातें कर रही हैं आप? मैं किसी से माफी नहीं मांगने वाली।
कहाँ है तुम्हारी बेटी? बुलाओ उसे जाकर।
तुम नबील के साथ थी ना? बोलो। और ये पट्टी तुम्ही ने इसके हाथ में बांधी है ना?
नहीं नहीं जोया बीबी, नूर तो कहीं और थी, लेकिन ये फिर भी आपसे माफी मांगेगी।
नहीं अम्मी, मैं कहीं और नहीं थी, मैं नबील के साथ ही थी।
हाँ?
तुम्हें तो मैं छोड़ूंगी नहीं।
जोया, जोया मेरे साथ चलो, मैं समझाता हूँ तुम्हें।
क्या समझाओगे तुम मुझे अब?
जोया अगर तुमने बात ना खत्म की ना तो मैं चला जाऊंगा यहाँ से, तुमसे कभी बात नहीं करूंगा। हाँ, फैसला तुम्हारे हाथ में है।
तुम तुम मुझे धमकी दे रहे हो?
तुम्हें धमकी नहीं दे रहा मैं, तुम्हें बता रहा हूँ कि अगर तुमने हरकतें ठीक ना की तो मैं चला जाऊंगा यहाँ से अभी और इसी वक्त।
तुम ऐसा नहीं कर सकते।
मैं कर सकता हूँ क्योंकि तुम गलती पे हो।
वाओ, रियली? मेरी गलती?
जोया बस कर दो इस बात को, वरना मैं चला जाऊंगा यहाँ से और कभी नजर नहीं आऊंगा तुम्हें। सोच लो।
नूर, ये तुम हो? मुझे तो लगा मेरे सामने कोई मॉडल खड़ी हुई है।
आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। मुझे पता है मैं बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही। मैंने आपसे कहा था मुझसे ये सब नहीं होगा।
मेरा यकीन मानो तुम बहुत अच्छी लग रही हो। देखा नबील, मेरी सिलेक्शन कभी खराब हो ही नहीं सकती। हमारे इस फोटोशूट के लिए इससे अच्छा कोई और हो ही नहीं सकता था। आ, अच्छा आओ इधर आओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। Little bit smile please, थोड़ी सी। Okay, hands on your chin. हाँ इस तरह, right, exactly. And this one, yes, this one is good, this one is good. हाँ मैं एक ही कॉल रिसीव करके आता हूँ। हेलो, हाँ
अच्छी लग रही हो।
नूर लगी तो नहीं?
नहीं, thank you.
It's okay. मैं ये हाथ हमेशा के लिए थामना चाहता हूँ। कह दो जो दिल में है।
हाँ चलें स्टार्ट करें। आप इधर तशरीफ ले आए। नूर थोड़ा स्माइल प्लीज। And yes.
सुनो, मेकअप आर्टिस्ट कहाँ है?
छोटी बीबी वो तो जा चुकी।
जा चुकी है? क्या मतलब? तो दोबारा बुलाओ उसे, मुझे रेडी होना है शूट के लिए।
छोटी बीबी शूट तो खत्म हो चुकी है।
क्या मतलब शूट खत्म हो गया? फरहान ने मेरे बगैर किससे शूट करवाया? मैं कुछ पूछ रही हूँ तुमसे, बताओ मुझे।
छोटी बीबी नूर से करवाई है।
क्या बकवास कर रहे हो तुम? होश में तो? ऐसा नहीं हो सकता। कहाँ है ये नूर की बच्ची? इसकी हिम्मत कैसे मेरी जगह लेने की? मैं कुछ पूछ रही हूँ तुमसे, बताओ मुझे, कहाँ है वो?
छोटी बीबी वो स्टूडियो में है।
नूर कहाँ है?
वो वॉशरूम में है।
ठीक है तुम जाओ। सुना नहीं तुमने? जाओ यहाँ से। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई सोया ये शूट करने की?
सोया, सोया, हाथ छोड़ो।
आज मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। तुम्हारी मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। कैसे किया तुमने ये फोटो शूट? हाँ कैसे किया तुमने ये फोटो शूट?
सोया मुझे जाने दो, मैंने कुछ नहीं किया।
मुझे कुछ नहीं किया तुमने, तुम्हें तुम्हें जान से मार दूंगी।
फरहान साहब, फरहान साहब।
क्या हुआ है, क्यों चिल्ला रहे हो?
जी वो छोटी बेगम साहिबा वापस आ गई हैं।
जोया वापस आ गई है?
जी, और उन्हें पता चल गया है कि नूर ने शूट की है और वो बहुत गुस्से में है।
कहाँ पर है वो?
जी वो स्टूडियो में।
तुम्हारी इतनी औकात कि तुम मेरी जगह लोगी? हाँ, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी।
जोया छोड़ो,
छोड़ो मुझे फरहान, छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे फरहान, हट जाओ मेरे बीच में से, मैं जान से मार।
तो इसे मैं दोबारा नहीं कहूंगा। जोया छोड़ो इसको,
जोया पागल हो गई, छोड़ दो।
हाँ छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे फरहान,
बंद करो ये पागलपन।
आज मैं इसे जान से मार दूंगी। उसने मेरी जगह ली कैसे फरहान?
मैंने कहा था उसे तुम्हारी जगह लेने को।
तुम ऐसा कैसे कर सकते हो?
मैं क्या करता जोया, तुमने लास्ट मोमेंट पे आने से इनकार कर दिया। तुम्हें जरा सा भी अंदाजा है कि अगर नूर ना होती तो मेरा कितना बड़ा नुकसान होता? इसमें इसकी कोई गलती नहीं है।
अगर मैंने ये शूट नहीं किया तो कोई भी नहीं करेगा, समझे तुम?
जोया भी कर दो, अब क्या तमाशा मचा रही हो तुम?
अब तुम इसकी हिफाजत करोगे नबील, इसे बचाने के लिए मेरे सामने खड़े हो जाओगे तुम।
हाँ, मैं नूर पे कांच नहीं आने दूंगा।
इसका मतलब ये तुम्हारे लिए मुझसे ज्यादा अहम है। इसको तुम्हें जान से मार,
जोया बेवकूफों वाली बात मत करो। तुम चलो मेरे साथ, चलो चलो, चुप, चलो।
तुम मेरे सामने से हटो मेरे सामने।
क्या किया है तुमने जोया बीबी के साथ?
मैंने क्या किया है? आपको मेरी चोट नजर नहीं आ रही और आप मुझसे पूछ रही हैं कि मैंने जोया के साथ क्या किया है?
हाँ, मैं तुमसे पूछ रही हूँ कि क्या किया है तुमने जोया बीबी के साथ?
क्या हो गया है आपको? आपको अपनी बेटी नजर नहीं आती, क्यों करती हैं आप उसकी इतनी फिक्र?
नूर, मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था कि हमारा इस घर में रहना बहुत जरूरी है और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी इन हरकतों की वजह से ना हमें इस घर से बाहर जाना पड़े।
उसके लिए चाहे आपकी बेटी को कुछ भी हो जाए।
फजूल बातें मत करो। तुम्हारी इस हरकत की वजह से ना अब मामला और भी खराब हो गया।
मेरे साथ जो होना था ना वो हो गया। आप फिक्र मत करें, मैं किसी को शिकायत नहीं लगाऊंगी।
तुम तुम क्या शिकायत लगाओगी? गलती तुम्हारी है, शिकायत तो अब जोया बीबी लगाएंगी और मुझे ही जाके माफी मांगनी पड़ेगी। मैंने तुमसे कहा था ना कि ये सब खत्म करके कमरे में आ जाओ। ये जो कुछ भी हुआ है ना मुझे पता था, पर तुम मेरी बात सुनती कहाँ हो? इस लड़की ने तो मेरा जीना दूभर कर दिया है। अब मैं क्या करूं?
नूर,
आप आप यहाँ क्यों आए हैं? चले जाएं यहाँ से।
नूर, आज जोया ने जो कुछ किया मैं उसके लिए माफी मांगता हूँ तुमसे।
आप नहीं जा रहे, मैं ही चली जाती।
नूर, क्यों कर रही हो ऐसे?
हाथ छोड़े मेरा और चले जाएं यहाँ से। अगर जोया ने आपको यहाँ देख लिया ना तो मेरे लिए फिर एक मुसीबत खड़ी हो जाएगी।
वो कुछ नहीं कहेगी, मैंने उसको अच्छी तरह समझा दिया।
आपने उसको समझा दिया ना, लेकिन अपना ख्याल तो मुझे खुद ही रखना है ना। नबील, मैं किसी का घर बर्बाद करने की मुजरिम नहीं बन सकती, इसीलिए मैं खुद ही यहाँ से चली जाती।
रुको नूर, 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 मेरा और जोया का जो रिश्ता,
आपके और जोया के दरमियान जो भी रिश्ता है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन मैं इस रिश्ते के बीच में नहीं आ सकती।
मैं तुम्हें यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे और जोया के दरमियान कोई रिश्ता नहीं है। कोई रिश्ता नहीं है।
जो भी है नबील।
जाने कैसी खता हुई, क्यों मुझको ये सजा मिली, जितना सुलझाऊं उलझती है मोहब्बत की पहेली। रूठी मेरी किस्मत ही ऐसे, कर कोई शिकवा तो कैसे। कैसा ये नसीबों मेरा लिखे वे रब्बा हर वेले मैनू दर्द ही मिलिया। कैसा ये नसीबों मेरा लिखे वे रब्बा हर वेले मैनू दर्द ही मिलिया।
इधर आओ तुम। गलती तुम्हारी थी, फोटोशूट से तुमने खुद इनकार किया था और अब इल्जाम किसी और पर लगा रही हो।
मैं इल्जाम लगा रही हूँ? मोम अब हमेशा दो कौड़ी की लड़की की तारीफ करती है, उसी की साइड लेती है। मैं आपसे नफरत करती हूँ।
तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी मैं।
लैला,
You know what? मैं तुम सबसे नफरत करती हूँ।
तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, तुम्हारी वजह से, तुम्हारी वजह से।
मैंने किया क्या?
तुमने क्या किया? तुमने, मैंने तुम्हें कहा था कि जोया से दूर रहो। तुम्हारी वजह से वो मुझसे नाराज हुई है, तुम्हारी वजह से वो मुझसे नफरत करती है। तुम्हें, मैंने तुम्हें मना किया था ना कि जोया के साथ कुछ मत करना। क्यों मेरी बात नहीं सुनती हो?
अम्मी,
क्यों?
अम्मी,
किस दिन तुम्हें समझ आएगी मेरी बात है? कब सुनोगी मेरी बात? आखिर कब? कब सुनोगी?
मैं आप चाहती क्या है आखिर? आप क्या चाहती है? कैसे खुश होगी? आप मुझे बता दे, मैं वही करूंगी।
तुम ना, तुम मर ही जाओ तो अच्छा है। तुम्हारी वजह से मेरी जिंदगी खराब हो गई है। मैं, मेरा बस नहीं चल रहा। मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, मेरी नजरों से दूर हो जाओ।
नूर हूँ बेनूर क्यों मेरा जहां मेरे नाम की रोशनी होई है कहाँ।
शायद तुम ये बात भूल रहे हो कि तुम्हारा और जोया का रिश्ता बचपन से तय है। ये बात अभी तय नहीं हुई। अगर तुम्हें इस रिश्ते से कोई मसला था तो कभी जिक्र तो किया होता। बचपन से लेकर आज तक तुम्हारी इतनी उम्र हो गई है, तुमने तो कभी कोई बात नहीं की। अब तुम्हें सारे खानदान में अपनी माँ को शर्मिंदा होने से बचाना है। तुम्हें ही अपनी माँ की इज्जत का ख्याल रखना है, समझे तुम? ये मेरा हुक्म है।
नबील, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, आपके और मेरे स्टेटस में बहुत डिफरेंस है, और वैसे भी आप जोया के मंगेतर हैं।
मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। एक तरफ मॉम की जोया के साथ शादी करने की जिद और दूसरी तरफ मेरी नूर से मोहब्बत।
अदील, क्या कहा डॉक्टर ने?
माँ, मेरी डॉक्टर से अभी बात हुई है, नबील पहले से काफी बेहतर है। डॉक्टर कह रहे हैं कि उसको होश आ जाएगा थोड़ी देर में।
इंशाल्लाह। तुम ऐसा करो, यहीं पर रुको, मैं अभी आती हूँ।
नबील,
तुम यहाँ क्यों आई हो?
आप ठीक तो है ना?
तुम्हें मेरी इतनी फिक्र कब से होने लगी?
ऐसा तो मत कहें।
ठीक तो कह रहा हूँ, तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं होने चाहिए।
तुम्हें इस तरह से यहाँ पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि तुम मुझसे मोहब्बत जो नहीं करती।
ऐसा तो मत कहें,
सच कह रहा हूँ मैं, मैं जीऊँ या मरूं तुम्हें क्या फर्क पड़ता है?
फर्क पड़ता है मुझे, बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ नबील, अपनी जान से भी ज्यादा।
अब रोना तो बंद कर दो। तुम्हें पता है मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। मैं तुम्हें मैं तुम्हें सिर्फ हंसता मुस्कुराता देख सकता हूँ, ऐसे नहीं। चलो मुस्कुराओ, मुस्कुराओ।
ये लो, चलो। मीठा है।
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
जोया, नूर को मैंने बुलाया।
तुमने बुलाया, लेकिन क्यों नबील?
देखो जोया, ये हॉस्पिटल है, यहाँ तमाशा लगाने की जरूरत नहीं है।
मैं यहाँ कोई तमाशा नहीं लगाऊंगी। तुम इसे अभी कहो कि यहाँ से चली जाए।
नहीं, नूर कहीं नहीं जाएगी।
नबील,
आप लोग बहस मत करें, मैं चली जाती हूँ। आप अपना ख्याल रखें।
नूर, नूर,
आप यहाँ?
मैं तुम्हें कब से फोन कर रहा हूँ, तुम कॉल क्यों नहीं उठा रही? नूर, तुम रो रही हो। किसी ने फिर कुछ कहा है? जोया ने कुछ कहा है? बोलो।
मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा। आप क्यों क्यों मुझे और अपने आप को धोखा दे रहे हैं?
धोखा? क्या कहना चाह रही हो नूर, मुझे समझ नहीं आया।
आपकी और जोया की मंगनी तय हो चुकी है ना? हाँ, और इस मंगनी के लिए आपने खुद हामी भरी है।
नूर, मैं धोखा नहीं दे रहा। हाँ, मैंने हामी भरी है मंगनी के लिए, लेकिन वो तो इसलिए क्योंकि दादी ने अम्मी से शादी के लिए तारीख मांगी थी। मुझे कुछ और समझ नहीं आया तो मैंने अम्मी से कहा कि मंगनी कर दे, शादी बाद में कर लेंगे ताकि मुझे वक्त मिल जाए सोचने के लिए। ठीक है, अगर तुम्हें मुझ पे एतबार नहीं है तो मैं अभी बाहर जाके सबको मंगनी के लिए इनकार कर देता हूँ।
नबील, आप मंगनी के लिए मना मत करें।
पहले तो मुझे ये बताओ कि तुम्हें मुझ पे यकीन है कि नहीं?
मुझे आप पे पूरा एतबार है। आप जो भी कर रहे हैं ठीक ही कर रहे होंगे। बस आप मेरे इस एतबार को कभी टूटने मत दीजिएगा।
नूर, मैं तुम्हारे ये एतमाद कभी नहीं टूटने दूंगा। बस मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। लेकिन तुम्हें मुझ पे यकीन करना होगा। करोगी ना?
खुदा तुम्हें हमेशा खुश रखे मेरी बच्ची। मैं अपनी बच्ची की आंखों में कभी आंसू नहीं देखना चाहती।
रुको, क्या कह रही थी तुम?
जोया बीबी, मैं ये देखने आई थी कि आप जाग रही हैं तो मैं आपको जूस बना के दे दूं।
झूठ मत बोलो, सच सच बताओ मुझे। मैंने तुम्हारी सारी बातें सुनी, और तुम क्यों मुझे अपनी बेटी कह रही थी? बताओ मुझे,
एक बात सच कहूं आपसे जोया बीबी, आप यकीन नहीं करेंगे,
बोलो क्या बात है?
मैं आपकी सगी माँ हूँ और आप मेरी बेटी हो।
क्या बकवास कर रही हो तुम? होश में तो हो?
मुझे पता था आप मेरी बात का यकीन नहीं करेंगी।
चुप हो जाओ, कुछ बोलने से पहले सोच लिया करो कि क्या बोल रही हो तुम।
मैं नूर के सर की कसम खा के कहती हूँ, आप मेरी सगी बेटी हो और मैं ही आपकी माँ हूँ।
दिमाग खराब हो गया तुम्हारा, क्या ऑल फॉल बक रही हो?
मैं सच कह रही हूँ।
मैं ही आपकी माँ, मेरी बात तो यकीन करो,
मुझे कुछ नहीं सुनना, निकलो यहाँ से, निकल जाओ यहाँ से, जाओ।
मेरी बात तो सुनो।
मैंने कहा चली जाओ यहाँ से, गेट आउट, आउट, निकलो मेरे कमरे से। ये ड्रेस कैसा है नबील?
तुम्हें अच्छे लग रहे हो तो ले लो।
अच्छा तो है।
जो है मैं कॉल करके आया।
हम्म।
हम्म, ये ड्रेस तुम पे अच्छा लगेगा, मैं ये बाय कर लेता हूँ। ठीक है, कोई मसला नहीं। नूर,
आप यहाँ?
हाँ, यहाँ नहीं आ सकता मैं क्या?
नहीं, मेरा मतलब कि आपको तो वहाँ होना चाहिए ना सबके साथ।
हम्म, लेकिन मेरा दिल चाह रहा था कि अपनी नूर को देखूं, इसलिए यहाँ आ गया।
नबील, किसी ने देख लिया तो?
देख ले, मैं डरता थोड़ी हूँ किसी से। वैसे तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? तुम्हें तो नीचे नहीं होना चाहिए।
आप आप चले, मैं थोड़ी देर में आती हूँ।
नूर, मुझे पता है कि ये सब कुछ तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा। मेरा यकीन करो, मुझे भी सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा। बस बस वक्त के हाथों मजबूर हूँ, मगर मैं भरोसा करो, मैं सब ठीक कर दूंगा।
मुझे आप पर पूरा भरोसा है।
जोया, तुम यहाँ खड़ी हो और बाहर नबील बाहर नूर के साथ है।
क्या बकवास कर रहे हो दी? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है?
मैं जानता था कि तुम मेरी बात पे यकीन नहीं करोगी, इसीलिए मैं साथ सबूत भी लेके।
अच्छा, कैसा सबूत?
ये देखो,
ये, ये, ये क्या बातें कर रहे हैं?
जाहिर है प्यार मोहब्बत की बातें कर रहे होंगे।
शट अप अदील,
जोया, अरे जोया मेरी बात तो सुनो।
तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आओगी ना?
अब मैंने क्या किया?
इतनी मासूम मत बनो, मुझे पता है कि तुम नबील को पसंद करती हो।
जोया, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है।
गलत? मुझे कोई गलत फहमी नहीं है, मैं अभी अपनी आंखों से देख कर आ रही हूँ। क्यों ऐसी हरकतें कर रही हो तुम? चाहते क्या हो? तुम्हें पता भी क्या आज मेरी और उसकी मंगनी है, फिर भी तुम तुम्हें तुम्हें छोड़ूंगी
जोया, जोया, दूर हटो मुझसे।
इतनी हिम्मत, आज मैं तुम्हें भागने नहीं दूंगी।
ज़ोया, ज़ोया, ये तो अपनी रो, ये सब ना मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी, सुना तुमने?
क्या करोगी तुम?
ज़ोया छोड़ो।
क्या करोगी तुम? क्या करोगी तुम? मारोगी मुझे?
ज़ोया, ज़ोया,
तुम्हारी औकात क्या है ये तो मैं तुम्हें आज दिखा कर लूंगी।
अरे लैला, ज़ोया कहाँ रह गई है? बुलाओ उसे ताकि मंगनी की रस्म शुरू की जाए।
अब मैंने मेड को भिजवाया है, बस आ रही होगी।
बेगम साहिबा।
हाँ,
ज़ोया बीबी अपने कमरे में नहीं है,
कहीं और होगी, जाओ देखो।
जी।
तैयार हो रही थी ना तो बस ऐसे लो आ गई।
कहाँ रह गई थी बेटा?
आ, दादी एक जरूरी काम था, बस वही खत्म करने गई थी। खैर अब तो मैं आ गई हूँ तो।
अच्छा आओ बेटा, चलो उधर सोफे पे बैठो।
चलते
आ जाओ आ जाओ आ जाओ, शाबाश, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अरे नबील बेटा आओ।
नूर, नूर तुम पूल में कैसे गिर गई? ओह, मुझे तो तैरना भी नहीं आता, मैं किसी को बुला के लाती हूँ।
नबील बेटा, ये अब हमारी बहू को अंगूठी पहना।
नबील बिस्मिल्लाह करो।
एक मिनट नबील, परवीन नूर कहाँ है? बुलाओ उसे।
नूर की तबीयत ठीक नहीं है, वो आराम कर रही है अपने कमरे में।
अरे भाई ऐसे, एक मिनट मैं नूर को बुला के लाती हूँ।
नहीं नहीं आप रुके, मैं उसको लेके आती हूँ अभी।
लैला तुम रुको, तुम्हारी बेटी की रस्म हो रही है।
हाँ जल्दी जाओ।
नबील बेटा तुम पहनाओ अंगूठी।
पहनाओ बेटा।
बेगम साहिबा, बेगम साहिबा, नूर पूल में गिर गई है, वो डूब रही है।
क्या?
अरे भाई लैला, छोड़ो उस लड़की को।
आप लाए हैं मुझे यहाँ।
हाँ, मैं लेकर आया हूँ तुम्हें यहाँ पर। नूर, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। एक लम्हे के लिए तो मुझे ऐसे लगा जैसे जैसे मैंने अपनी नूर को खो दिया, अपना सब कुछ खो दिया।
आप रो रहे हैं? कितना प्यार करते हैं मुझसे।
हाँ, और सच कहूँ तो मैं भी नहीं जानता था कि मैं इतना प्यार करता हूँ तुमसे। नूर, तुम्हें पता है, तुम्हें पता है, तुम्हें इस हालत में देखा ना तो मेरी तो जैसे जान ही निकल गई थी।
मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि कोई मुझसे मुझसे इतना प्यार करेगा।
अब यकीन आ गया ना तुम्हें कि मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ। नूर वैसे एक बात तो बताओ, तुम पूल में कैसे गिरी थी? बोलो नूर। हाँ, क्या हुआ है नूर? मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, पूल में कैसे गिरी थी तुम?
मुझे ज़ोया ने धक्का दिया था।
ज़ोया ने धक्का दिया था तुम्हें? उसकी हिम्मत कैसे हुई ये सब कुछ करने की? नूर, आज मैं उसे छोड़ूंगा नहीं।
नहीं नबील, प्लीज प्लीज, आप आप ज़ोया से कुछ नहीं कहेंगे।
क्यों नहीं कुछ कहूंगा नूर? नूर मुझे तुम्हारी समझ नहीं आती, उसने तुम्हें धक्का दिया और तुम उसको बचा रही हो। नूर मुझे आज वजह बताई दो, तुम क्यों करती हो ऐसे? तुम हमेशा ज़ोया को बचाती हो।
वजह है, बहुत बड़ी वजह है। नबील, मैं मैं अपनी अम्मी को परेशान नहीं करना चाहती और ना ही मैं ये चाहती हूँ कि उस घर में मेरी वजह से कोई मसला हो।
नबील,
ज़ोया मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी।
लेकिन मुझे तुमसे बात करनी है नबील। तुम उस दो कौड़ी की लड़की को क्यों हॉस्पिटल लेकर गए थे?
जबान संभाल के बात करो तुम। ज़ोया वो दो कौड़ी की लड़की नहीं है, तुमने दो कौड़ी की हरकत की है उसको पूल में धक्का देके।
मुझ पर इल्जाम मत लगाओ नबील, मैंने उसे धक्का नहीं दिया।
ज़ोया मैं तुम पे इल्जाम नहीं लगा रहा, मुझे अच्छी तरह से पता है कि तुमने उसको धक्का दिया था। ज़ोया तुम ये जानती भी हो कि उसको तैरना नहीं आता, वो मर भी सकती थी।
और नहीं है मुझे एहसास, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि वो तुम्हारे और मेरे बीच में आए। नबील, मर जाती तो अच्छा होता।
ज़ोया, ज़ोया मेरी तरबियत मुझे इजाजत नहीं देती, वरना मैं तुम्हें सबक सिखा के जाता। ज़ोया आज के बाद मुझसे राब्ता करने की कोशिश की ना तो तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझ आई तुम्हें?
ज़ोया, नूर पूल में कैसे गिरी?
मुझे क्या पता मॉम, नूर पूल में कैसे गिरी। एंड बाय the way, आप ये क्वेश्चन मुझसे क्यों पूछ रही हैं?
झूठ मत बोलो, मैं जानती हूँ नूर को पूल में तुम ही ने धक्का दिया।
हाँ, मैंने ही धक्का दिया नूर, और मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं है।
मामा, मैंने कहा था ना, इसी ने ही नूर को धक्का दिया है।
जोया, नूर मर भी सकती थी। मैं सोच भी नहीं सकती कि तुम इतनी सेल्फिश हो।
सो what mom, मरी तो नहीं ना? और मुझे क्या पता था कि उसे तैरना नहीं आता, और अगर पता होता भी तब भी मैं उसे धक्का देती। आपको तो पता है मैं कैसी हूँ। जो मेरे साथ अच्छा है मैं उसके साथ अच्छी हूँ, और जो मेरे साथ बुरा करेगा वो इस दुनिया में नहीं रहेगा जिस दुनिया में मैं रहती हूँ।
देखा आपने कितनी बदतमीज हो गई है ये।
नबील, नबील, नबील,
मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी काम है, तुम मुझे इस एड्रेस पे फौरी मिलो।
हो आई तुम? क्या कहा समरीन ने?
जी अम्मी, मैं आपा के घर से ही आ रही हूँ।
तो समरीन आपा ने क्या कहा?
आपा कह रही थी कि जोया और नबील का निकाह कल ही होगा।
चलो अब सब लग जाओ कल की तैयारियों में। मैं अपनी पोती की शादी में अब कोई रुकावट नहीं आने दूंगी।
अम्मी जान, आप फिक्र ही ना करें, मैं एक दिन में सारी तैयारियां मुकम्मल कर लूं।
नूर, नूर, नूर।
बड़े भैया भी सो गए।
जाने कैसी खता हुई, क्यों मुझको ये सजा मिली, जितना सुलझाऊं उलझती है मोहब्बत की पहेली। रूठी मेरी किस्मत ही ऐसे।
अब आएगा मजा। जोया सिर्फ मेरी है, सिर्फ मेरी।
अदील, ये तस्वीरें तुम्हें कहाँ से मिली?
खाला, अब ये सब बातें छोड़ें, अब ये सोचें कि अब आगे क्या करना है।
मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि नबील ऐसी हरकत भी कर सकता।
मुझे तो पहले ही शक था उन दोनों पर। देखा नहीं कैसे नबील अपनी मंगनी छोड़कर और उस लड़की को लेकर अस्पताल चला गया। उफ।
मुझे तो ये अब भी झूठ लग रहा है, शायद तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है।
अच्छा, ये तस्वीरें देखने के बाद भी तुम्हें झूठ लग रहा है? हैरत है।
अम्मी, आप रो क्यों रही हैं?
ये तुमने क्या किया नूर? तुमने मेरी इज्जत मिट्टी में मिला दी है। तुमने मुझे किसी के सामने मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। बताओ नूर, बताओ तुमने ऐसा क्यों किया? क्यों किया बोलो?
परवीन छोड़ो नूर को, क्या कर रही हो?
लैला, तुम हट जाओ इनके बीच में से।
आज मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी, इसने मेरी नजरें झुका दी है।
परवीन छोड़ दो नूर को, क्या हो गया तुम्हें?
लैला, तुमने सुना नहीं? बीच में से हट जाओ।
नहीं हाशिम, मैं परवीन को नूर पर हाथ नहीं उठाने दूंगी।
अम्मी, अम्मी आखिर मेरा कसूर क्या? मैंने क्या कर दिया है?
तुम्हारा कसूर क्या है? ये देखो, ये कसूर है तुम्हारा।
अम्मी ये ये झूठ है, ये झूठ है अम्मी।
जबान झूठ बोल सकती है, तस्वीरें झूठ नहीं बोलती।
लैला आंटी, आप तो मेरा यकीन करिए, ये, ये तस्वीरें झूठ है, ये सच नहीं है लैला आंटी।
झूठ तुम बोल रही हो नूर, तुम इस हद तक गिर जाओगी ये मैंने कभी सोचा भी नहीं था।
बस करो, बस बहुत हो गई। मैं इस लड़की को एक मिनट घर में नहीं देखना चाहती।
अम्मी,
अम्मी मैं मैं आपकी कसम खा के कह रही हूँ, ये ये झूठ है अम्मी, ये सच नहीं है।
सुना नहीं तुमने अम्मी ने क्या कहा? ये इस घर में नहीं रह सकती, जाओ यहां से।
अम्मी, अम्मी मैंने आपकी कसम खाई, आप जानते हैं मैं आपकी झूठी कसम नहीं खा सकती।
नहीं नूर, अब मुझे तुम पर यकीन नहीं है। मैं तुम्हारी मां नहीं हूं और आज के बाद मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती।
अम्मी आप क्या कह रही हैं? मेरी बात सुने, आप आपको अपनी नूर पर भरोसा नहीं है? मेरी बात का यकीन करें अम्मी, अब ये सच नहीं है अम्मी।
नहीं
बस जाओ तुम, इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है।
सुना नहीं तुमने मां मेरी क्या कह रही है? कोई जगह नहीं, निकल जाओ यहां से।
ये क्या कह रहे हैं अम्मी, प्लीज अम्मी,
नूर, तुम चली जाओ यहाँ से,
अम्मी नहीं, अम्मी मेरी बात सुनिए अम्मी, ये झूठ है अम्मी, अम्मी मेरी बात सुनिए।
चली जाओ यहाँ, चली जाओ,
नूर,
दफा हो जाओ।
अरे जाओ यहां से। लैला रुको यहीं।
अम्मी तो मुझे बहुत ज्यादा अच्छे से जानती हैं, फिर क्यों उन्होंने मेरी बातों पर यकीन नहीं किया? कुछ भी हो जाए, मैं उन्हें अपनी पाक दामी का यकीन दिला कर रहूंगी। मैं उन्हें यकीन दिला कर रहूंगी कि उन्होंने मेरी तरबियत ऐसी नहीं की कि मैं उनकी नजरें शर्म से झुका दूं। कुछ भी हो जाए, मैं अपने ऊपर ये लगा दाग साफ करके रहूंगी।
नूर बेटा, नूर बेटा, आ जाओ खाना। मेरी बेटी रो रही है, क्या क्या हुआ? अपने अब्बू को नहीं बताओगी? हाँ,
नहीं अब्बू, मैं रो तो नहीं रही।
लेकिन मुझे मेरी बेटी ठीक नहीं लग रही। क्या हुआ बताओ? तुम्हारी आंखों में आंसू?
ये सब ये सब मेरे साथ ही क्यों हुआ अब्बू?
सब्र करो बेटा, सब्र करो, सब ठीक होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह अल्लाह सब ठीक करेगा।
मैं मैं ठीक हूँ, आप परेशान मत हो।
नूर, नूर कहाँ हो तुम? नूर,
आप आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
मुझे नूर से मिलना है। नूर कहाँ पर है?
आप नूर को भूल जाएं, जोया आपसे बहुत प्यार करती है। आप ना जोया से शादी कर लें।
जोया, जोया कहाँ से आगे? बीच में मैं आपसे पूछ रहा हूँ, नूर कहाँ पर है?
नूर अब यहाँ नहीं है,
नहीं है, नहीं है क्या मतलब? कहाँ है वो?
पता नहीं वो ये घर छोड़ के जा चुकी है।
घर छोड़ के चली गई है। आप तो उसकी माँ है, आपने कैसे जाने दिया? कैसी माँ है आप?
मेरा अब उससे कोई रिश्ता नहीं है, तुम चले जाओ यहां से।
अभी तो मैं जा रहा हूं, लेकिन आप लोगों ने बहुत गलत किया उसके साथ। अगर उसको कुछ हुआ ना तो मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं।
अंकल, आंटी, आप लोगों को गलत फहमी हुई है, ऐसी कोई बात नहीं जैसा आप लोग सोच रहे हैं।
गलत फहमी हमें नहीं, तुम्हें है कि हमें कुछ पता नहीं है। ये देखो।
ये तस्वीर,
ये तस्वीर अदील ने दी है और सारी सच्चाई उसने बताई।
अदील,
अरे भाई,
इतनी घटिया हरकत कर सकते हो, मैंने कभी सोचा भी नहीं था।
तुम जानते हो तुमने मुझे थप्पड़ मार के अच्छा नहीं किया।
मैं पूछ रहा हूं कि तुमने ये हरकत क्यों की है? हाँ,
ये सब मैंने इसलिए किया था कि तुम्हारा जोया से निकाह ना हो सके।
जोया से निकाह, जोया से तुम्हें वैसे भी निकाह नहीं करना चाहता, तुम मुझसे पूछ तो लेते एक बार। अदील, तुम्हें पता है तुम्हारी इस हरकत की वजह से नूर कितनी मुश्किल में है। तुमने उसको बदनाम कर दिया यार, उन लोगों ने उसको घर से निकाल दिया, पता नहीं वो कहां पर होगी इस वक्त। उसने क्या बिगाड़ा था तुम्हारा? क्या बिगाड़ा था जो तुमने उसके लिए इतनी मुश्किलात खड़ी कर दी है? अदील, मैं आज तक इस बात का लिहाज करता रहा हूं कि तुम मेरे भाई हो, लेकिन आज के बाद तुम मेरे सामने नजर आए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
नूर बेटा, आके जरा सुई में धागा तो डाल दो। पता नहीं नूर कहाँ होगी, किस हाल में होगी।
नूर का नंबर भी बंद जा रहा है। ए खुदा, उसकी हिफाजत करना।
दादी, दादी,
बेगम साहिबा, जोया बीबी अपने कमरे में नहीं है।
कमरे में नहीं है?
तो कहाँ है वो?
पता नहीं कहाँ है जोया बीबी।
अम्मी जान, कहीं उसे ये सब पता तो नहीं चल गया?
उसे कैसे पता चलेगा हाशिम, अगर हम में से कोई उसे नहीं बताएगा?
क्या छुपाना चाह रहे हैं आप लोग मुझसे?
जोया, हमने क्या छुपाना है बेटे आपसे?
मैं जानती हूँ आप सब मुझसे क्या छुपा रहे हैं।
क्या कह रही हो बेटा? हम भला तुमसे क्या छुपाए?
अच्छा, तो ये क्या है?
तुम यहाँ क्या कर रही हो? जाओ यहाँ से। तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा? जाओ यहाँ से। तुम्हारी बेटी ने मुझसे पहले ही मेरी खुशियां छीन ली, अब और क्या चाहते हो तुम माँ बेटी?
वो मेरी बेटी नहीं है, तुम मेरी बेटी हो।
What nonsense, क्या बकवास कर रही हो तुम?
उसने जो तुम्हारे साथ किया है ना, उसकी सजा मैंने उसे दे दी है। मैंने उसे घर से निकाल दिया।
तुम्हारी बेटी जिए या मरे, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। और वैसे भी उसने नबील को मुझसे दूर करना था ना, तो वो तो उसने कर दिया।
नहीं बेटा, मैं नबील को तुमसे कभी दूर नहीं जाने दूंगी। नबील तुम्हारा है, सिर्फ तुम्हारा। तुम्हें तकलीफ में देखकर ना मुझे भी तकलीफ होती है।
अच्छा, तुम ये सब कुछ क्यों कर रही हो परवीन? पैसों के लिए?
अपनी बेटी के लिए, क्योंकि तुम मेरी बेटी हो।
क्या बकवास है ये, जाओ यहां से तुम।
ये बकवास नहीं है, ये हकीकत है। ये देखो, इस पर तुम्हारा नाम लिखा है और ये शहनाज बेगम ने ना अपनी पोती के लिए बनवाया था।
ये तुम्हारे पास कैसे आया?
यही सवाल तो मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहती थी, जिसका जवाब सुनकर तुम्हें यकीन आ जाएगा कि मैं ही तुम्हारी माँ हूँ।
मगर ये तुम्हारे पास आया कैसे परवीन? अगर ये मेरी दादी ने बनवाया था तो ये तुम्हारे पास कैसे आया?
मैं तुम्हें पूरी बात बताती हूँ।
अगर मैं परवीन की बेटी हूँ तो नूर कौन है? कहीं वो मेरी बहन तो नहीं। नूर अगर मेरी बहन होती तो फिर परवीन उसे घर से क्यों निकालती? वो मेरी इतनी साइड क्यों लेती? फिर नूर कौन है? अगर वो परवीन की बेटी नहीं है तो तो क्या वो?
अम्मी, वो जोया मेरे पास आई थी, वो अभी भी नबील से शादी करने के लिए बजिद है। मैं सोच रही हूँ कि हम उससे कुछ उसके साथ गलत तो नहीं कर रहे।
लैला, ये तुम कैसी बातें कर रही हो?
देखिए, मैं अपना फैसला आप लोगों को पहले ही सुना चुकी हूँ। नबील और जोया की शादी हरगिज नहीं होगी। और रही बात जोया की, तो मैंने उसी की बेहतरी के लिए किया है ये।
अम्मी जान ठीक कह रही हैं। अम्मी जान ने जो भी फैसला किया वो जोया की बेहतरी के लिए किया। तुम्हें ये समझाना चाहिए उसे।
मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की है, लेकिन वो किसी सूरत नहीं मान रही। और आज तो न जाने अपने बचपन के हवाले से जाने क्या अजीब अजीब से सवाल पूछ रही थी मुझसे।
क्या कह रही थी वो?
वो पूछ रही थी कि जिस रोज वो पैदा हुई उस रोज कोई हादसा हुआ था क्या?
लेकिन ये सब उसे कैसे पता चला?
मुझसे भी वो अजीब किस्म के सवाल कर रही थी।
आपसे क्या पूछा?
उसने कहा कि मेरी पैदाइश पर आपने कोई कड़ा मुझे पहनाया था।
मैं आप लोगों से कह रही हूँ, जोया के बारे में कुछ सोचें। और आज तो वो मुझसे ये भी कह रही थी कि अगर उसकी शादी नबील से ना हुई तो वो किसी भी हद तक जा सकती है।
My God.
मम्मी,
मेरी बेटी।
आप भी मेरी अम्मी हैं।
नूर बेटा, नूर बेटा, नौकरी मिल गई?
नहीं अब्बू,
लेकिन तुमने तो कहा था कि नौकरी के लिए जा रही
उन्होंने मुझे बुलाया तो था लेकिन नौकरी किसी और को दे दी।
हूँ। कोई बात नहीं बेटा, मिल जाएगी। हाँ,
मैंने एक दो जगह और अप्लाई किया है, कुछ ना कुछ हो जाएगा।
तुम मेरे लिए कितना सोचती हो नूर बेटा, और मैं भी कितना बदबख्त हूँ। चलो मैं तुम्हारे लिए खाना लाया हूँ, खाना खाते हैं।
अब्बू आप बाहर से खाना क्यों लाए हैं, मैं घर पे बना लेती।
बेटा मैंने सोचा कि सुबह की थकी हारी घर वापस आओगी, इसलिए मैं बाहर से ही खाना ले आया। हाँ चलो आओ खाना खाते हैं, आओ चलो शाबाश, आ जाओ आ जाओ जल्दी आओ।
तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
तुमसे बात करने आया हूँ जोया।
पर मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी।
तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? हम जरूरी बात कर रहे हैं, जाओ यहाँ से।
तुम्हें नजर नहीं आ रहा हम बात करें? जाओ यहां से।
अदील, ये कहीं नहीं जा रही है, यहीं है। तुम्हें जो बात करनी है इनके सामने करो।
अरे मैंने ऐसा क्या कह दिया? वो तो सिर्फ एक नौकरानी है।
शट अप अदील, अपना मुंह संभाल कर बात करो और दोबारा इन्हें नौकरानी मत कहना। ये इस घर की फर्द है।
अरे यार जोया, मैंने ऐसा क्या कह दिया तुम्हें जो तुम इतना गुस्सा कर रही हो? अरे मैं तो तुम्हारा दोस्त हूँ, मैंने तो तुम्हें बताया था नबील और नूर के बारे में। देखो अगर मैं तुम्हें ना बताता तो तुम्हें कैसे पता चलता?
हाँ, तुम्ही ने मदद की थी मेरी, जिसकी वजह से मुझे बहुत तकलीफ मिली है। Thank you.
अरे जोया, क्या हो गया तुम्हें? वो नबील तो नूर के पीछे पागल है। आओ मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, चलो। After you.
नूर, तुम?
फरहान भाई आप, वो मैं यहाँ जॉब के लिए आई हूँ।
नूर, मैं तुम्हारे फोन पे कितनी बार कॉल्स की हैं, तुम्हारा नंबर कंसेक्टिवली ऑफ जा रहा है।
वो नंबर अब हमेशा बंद ही रहेगा। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से किसी और को कोई भी परेशानी हो।
अच्छा, तुम रह कहाँ रही हो?
मैं मैं अपने अब्बू के साथ रह रही हूँ।
नूर, वो एक अच्छा इंसान नहीं है।
ऐसा नहीं है, वो बहुत अच्छे इंसान हैं। इनफैक्ट ये सारी तो एक गलत फहमी थी। आप जानते हैं, अगर वो ना होते ना तो ना जाने आज मैं कहाँ होती।
जाने कैसा किस्मत का सफर, किसे कहाँ ले जाए किसको है खबर। कोई मंजिल है ना किनारा है, कोई आस ना कोई सहारा है। मैं नूर हूँ बेनूर क्यों मेरा जहां, मेरे नाम की रोशनी खोई है कहाँ। मैं नूर हूँ बेनूर क्यों मेरा जहां, मेरे नाम की रोशनी खोई है कहाँ। कैसा ये नसीबों मेरा लिखे मेरा बाहर वेले मैनू दर्द ही मिलिया। होया की कसूर मैं तो तू ही मैनू दस दे क्यों मेरी खुशियां दा नूर बुझिया।
नूर की मिस कॉल। हेलो नूर। नूर तुम खामोश क्यों? कुछ तो बोलो।
नूर तुम रो रही हो, क्या हुआ है नूर? नूर कुछ तो बोलो, क्या हुआ है? नूर तुम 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 कहाँ पर हो? मैं मैं तुम्हें कैसे बताऊं, मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। नूर, नूर कहाँ चली गई? वापस आ जाओ। मैं जानता हूँ कि मेरी वजह से तुम्हें बहुत तकलीफें पहुंची हैं नूर, लेकिन तुम एक दफा वापस आ जाओ, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। नूर मेरा यकीन करो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, तुम वापस आ जाओ नूर। नूर प्लीज वापस आ जाओ, वापस आ जाओ नूर प्लीज। नंबर क्यों ऑफ हो गया? हेलो।
हेलो नबील बेटा, मैं परवीन बात कर रही हूँ।
जी आंटी,
मैंने तुम्हें ये बताने के लिए फोन किया है कि नूर घर आ गई है।
आप सच कह रही हैं?
हाँ मैं सच कह रही हूँ, नूर तुमसे मिलना चाहती है।
मैं खुद नूर से मिलने के लिए बहुत बेचैन हूँ। आंटी मैं आ रहा हूँ।
नहीं नहीं, तुम्हें घर आने की जरूरत नहीं है।
क्यों?
वो बेटा तुम्हारे यहाँ आने से ना बात और खराब हो सकती है, तो तुम लोग बाहर ही कहीं मिल लो। मैं तुम्हें थोड़ी देर में बताती हूँ कि तुम्हें ना कहाँ आना है।
चलें ठीक है, मैं आपकी कॉल का वेट कर रहा हूँ। अल्लाह हाफिज।
क्या कहा नबील ने? वो मान गया है क्या? वो मुझसे मिलने आएगा?
वो आ रहा है, तुम उससे मिलना, उससे बात करना, उसे समझाना, और मैं भी उसे समझाऊंगी।
आपको यकीन है कि वो मान जाएगा?
हाँ बेटा, मुझे यकीन है वो मान जाएगा, मैं उसे मना लूंगी।
आंटी कहाँ है नूर?
बेटा अपने पीछे देखो,
तुम तुम यहाँ क्या कह रही हो? ये क्या मजाक है?
ये मजाक नहीं है।
आपने तो कहा था कि नूर मिल गई है।
भूल जाओ नूर को बेटा, जोया से बात करो। देखो वो तुमसे कुछ कहना चाह रही है,
मुझे किसी से कोई बात नहीं करनी।
नबील मेरी मेरी बात तो सुनो तुम प्लीज।
मैंने कहा है ना मुझे नहीं बात करनी किसी से।
सुन तो लो वो कह क्या रही है।
नबील मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैं नहीं रह सकती हूँ तुम्हारे बगैर। तुम तुम प्लीज नूर को भूल जाओ और मुझे अपना लो।
मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता, कितनी बार बता चुका हूं मैं तुम्हें। मैं नूर से शादी करना चाहता हूं, तुमसे शादी नहीं करना चाहता। क्यों नहीं समझ आती तुम्हें बात?
नबील बेटा, नूर तुम्हारे काबिल नहीं है, उसे भूल जाओ। मुझे यकीन है कि तुम जोया के साथ बहुत खुश रहोगे।
आंटी आप कह रही हैं, आप तो नूर की माँ हैं, आप ये कैसे कह सकती हैं? मुझे मुझे तो शक हो रहा है आपकी बात सुन के कि आप उसकी सगी माँ भी है कि नहीं है।
अगर मेरी जिंदगी में नबील नहीं तो मेरे जिंदा रहने का भी कोई मकसद नहीं है। मेरे मरने से अगर तुम्हारी जान छूट जाएगी नबील, तो मेरा मरना ही बेहतर है, क्योंकि जीते जी मैं तुम्हें किसी और का होते हुए नहीं देख सकती।
जोया बेटा, मैं तुम्हारे लिए गरम गरम दूध लाई हूँ।
जोया, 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 ये क्या कर दिया बेटा तुमने? आंखें खोलो, आंखें खोलो। जोया, जोया, ये क्या कर दिया? जोया, जोया मेरी बच्ची। हाँ, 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 मैं, मैं क्या करूं? जोया, अल्लाह।
हाशिम, ये क्या हो गया?
पता नहीं क्या हो गया। अम्मी आप जोया के लिए दुआ कीजिए। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, मेरी बेटी की तबीयत अब कैसी है?
देखें, आप लोग हौसला रखें।
क्या मतलब डॉक्टर साहब?
पेशेंट की हालत इस वक्त बहुत क्रिटिकल है। आप लोग उनके लिए दुआ करें प्लीज़।
देखिए अम्मी जान, हमें जोया को बिठाकर प्यार से समझाना पड़ेगा।
सिर्फ समझाना नहीं होगा, अब हमें उस पर हर वक्त नजर रखनी होगी। अल्लाह ना करे अगर वो दोबारा कुछ ऐसा कर दे तो।
ये तो शुक्र है कि परवीन ने वक्त पर आकर बता दिया, अगर जरा भी देर हो जाती तो आज हम जोया को।
नहीं नहीं मामा। डॉक्टर साहब, कैसी तबीयत है मेरी बेटी?
आपकी बेटी ठीक है, आप लोग उसे सही वक्त पर ले आए। अगर कुछ देर और हो जाती तो उसका बचना बहुत मुश्किल हो जाता।
ओ मेरे खुदा।
डॉक्टर साहब, क्या हम अब देख सकते हैं अपनी बच्ची को?
जी हाँ, आप लोग मिल सकते हैं, लेकिन उनको प्रॉपर रेस्ट की ज़रूरत है। कोशिश कीजिएगा कि उनसे ज़्यादा बातें ना करें।
जी ठीक है, आइए अम्मी जान, आइए।
मेहरबानी।
और आइए।
तो मैं क्या कर,
मुझे माफ कर दें मम्मी, सॉरी।
वादा करो मुझसे, आइंदा ऐसी हरकत नहीं करोगी।
मैं वादा करती हूँ कभी नहीं करूँगी।
हाँ बेटा, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। तुम्हारी माँ अभी जिंदा है, अपनी माँ पर भरोसा रखो। नबील सिर्फ तुम्हारा है और तुमसे ही शादी करेगा।
नहीं मम्मी, अब ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता। नबील सिर्फ उस नूर का है, मेरा नहीं।
तुम्हें अपनी माँ पर भरोसा नहीं है क्या?
भरोसा है लेकिन
मैं नबील को तुम्हारी जिंदगी में वापस ला के रहूंगी। तुम बस सिर्फ अपना ख्याल रखो, और हाँ, आइंदा ऐसी वैसी हरकत करने के बारे में सोचना भी मत। बेटा, मुझे तुम्हारे साथ इस तरह बातें करते हुए कोई देख ना ले, इसलिए अभी मैं जा रही हूँ। तुम आराम करो, मैं फिर आऊंगी।
वाह परवीन, तेरी तो मौजें लगी हुई। इसका मतलब है कि तुझे बड़े ठीक ठाक पैसे देते होंगे तुझे, लेकिन तू पैसे रखती कहाँ है? पहले ये तो देख लूं मैं। <laughs> बस इतने से पैसे, बाकी भी उसने इधर ही रखे होंगे। ये तो सोने का लगता है, चलो इससे कुछ काम बन जाएगा।
तुम ये क्या है? क्या कर रहे थे तुम? छोड़ो इसे।
मैंने तुझे कहा था ना परवीन, मुझे पैसों की सख्त जरूरत है, तूने मेरी एक नहीं सुनी, मजबूरन मुझे यहाँ आना पड़ा। छोड़ इसे।
नहीं, मैं तुम्हें ये नहीं ले जाने दूंगी। छोड़ो।
हट मेरे रास्ते से।
अरे आप आप तो वही है ना जो उस दिन घर आए थे अब्बू से मिलने के लिए?
अरे वाह भाई वाह, तुमने तो मुझे पहली नजर में ही पहचान लिया, दिल खुश हो गया।
जी मैं तो डर ही गई थी कि पता नहीं कौन है।
अब तो पता चल गया ना। वैसे कहाँ जा रही हो?
जी मैं घर जा रही हूँ।
अच्छा, मैं भी उसी तरफ जा रहा हूँ, बैठो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ।
नहीं नहीं, इस तकल्लुफ की जरूरत नहीं, मैं खुद ही चली जाऊंगी।
तुम जिद ना करो, बैठ जाओ गाड़ी।
बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन मैं चली जाऊंगी।
मैंने कहा गाड़ी में बैठ जाओ, यह तुम्हारे हक में बेहतर होगा।
मैं हाथ छोड़े मेरा, मैं कह रही हूँ हाथ छोड़े।
ना छोड़ूं तो?
मैं सबको शोर मचा कर इकट्ठा कर लूंगी।
मचाओ शोर, चिल्लाओ, सबको बताओ मैं किसी से नहीं डरता।
हाथ छोड़ो।
तुम मुझसे बच के भाग नहीं सकते।
लैला, ये क्या हंगामा है? परवीन ने सारे घर को सर पर उठा रखा है।
अम्मी मेरे ख्याल में किसी मुलाजमा से लड़ रही है।
कहीं मुलाजमा तो नहीं, कोई मर्द की आवाज है।
मर्द? कौन मर्द?
चलो चल के देखते हैं।
जी।
किसी सूरत नहीं जाने दूंगी।
हाँ, नहीं छोड़ूंगा। ये बैग में सब ले सब, सब लेके जाऊंगा। हाँ परवीन, परवीन मेरे रा, रास्ते से हट जा, मैं तुझे कह रहा हूँ, वरना मैं तुझे जान से मार दूंगा।
चाहे तुम मुझे जान से मार दो, लेकिन मैं आज तुम्हें यहाँ से जाने नहीं दूंगी किसी सूरत भी।
परवीन, मैं सच में सच में कह रहा हूँ, मैं तुझे मार दूंगा।
मार दो, चाहे तुम मुझे जान से मार दो, लेकिन मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी। छोड़ो मुझे, छोड़ो।
अरे भाई, कोई ये कौन आदमी है और ये हमारे घर में घुस के इस कदर हंगामा क्यों कर रहा है?
अम्मी ये तो परवीन का शौहर है।
परवीन का शौहर है तो फिर ये इसे मार क्यों रहा है?
पता नहीं अम्मी। अम्मी गार्ड कहाँ है?
मैं आखिरी बार बोल रहा हूँ, आखिरी बार बोल रहा हूँ, मुझे जाने दे।
नहीं,
ये गार्ड कहाँ मर गया? अरे भाई, ये गार्ड कहाँ है?
अम्मी इस तरह तो ये इसकी जान ले लेगा। मैं फरहान को बुलाती हूँ। फरहान, फरहान जल्दी बाहर आओ।
मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, मैं वाकई मार दूंगा तुझे।
फरहान देखो, नहीं तो ये परवीन को मार देगा।
फरहान रुको रुको,
छोड़, छोड़ मुझे, कौन है तू? है
रुक जाओ फरहान, ये बहुत खतरनाक है। फरहान छोड़ दो।
ये मैं पर छोड़ दो, नहीं जाने दूंगा, मैं लेके जाऊंगा, नहीं छोड़ूंगा तुझे।
नहीं नहीं छोड़ूंगा, नहीं नहीं छोड़ूंगा, नहीं नहीं छोड़ूंगा, नहीं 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 छोड़ूंगा मैं, नहीं नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा, नहीं।
दादी,
लैला, तुम इसे यहीं रोको।
रुको ज़ोया, दादी की बात सुनो।
दादी मेरी बात तो सुने।
जोया, मैं आ रही हूँ ना, वहीं रोको। लैला, तुम इसे अपने पास रोको ना।
नहीं जाने, नहीं जाने दूंगा, नहीं जाने दूंगा।
छोड़,
छोड़ दो मुझे, वरना सब खत्म हो जाएगा। छोड़ो, छोड़ दो।
नहीं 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 छोड़ूंगा, ये मेरे।
ये मेरा है।
मैं आज इसे सबक सिखा कर रहूंगा ताकि दोबारा ऐसी हरकत ना करे।
खुदा के लिए।
परवीन, हटो मेरे रास्ते से।
मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ।
फरहान रुक जाओ, फरहान मैं कह रही हूँ छोड़ दो इसे।
फरहान, इसे अभी इसी वक्त पुलिस के हवाले करो।
ऐसा ना करें बेगम साहिबा, जाने दें इसे।
कैसे जाने दूं? इसकी इतनी हिम्मत कि हमारे घर में आकर इसने हंगामा किया। इसको तो पुलिस के हवाले करना ही होगा।
मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ बेगम साहिबा, बस एक दफा आप इसको माफ कर दें। मैं आपसे वादा करती हूँ कि आइंदा ये यहाँ कभी भी नहीं आएगा।
परवीन, उसने तुम पर हमला किया, तुम्हें मारा और तुम तुम इसकी तरफदारी कर रही हो।
मैं क्या करूँ, इसने मेरे साथ जो भी किया है, है तो मेरा शौहर ना।
नूर, नूर, नूर,
अंधा है क्या? मरने के लिए हमारी गाड़ी मिली है तुम्हें? पागल ना हो।
जोया, जोया मत जाओ इसके करीब, ये बहुत खतरनाक आदमी है, तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है।
ज़ोया बीबी, ये क्या कर रही है? ऐसे मत करिए। नहीं नहीं।
मुझसे क्या हो गया? ये मुझसे क्या हो गया? मैंने नूर को फिर से खो दिया, नूर को फिर से खो दिया। मैंने जब नूर को आवाज दी थी तो रुकी तो थी, अब पता नहीं उसने मुझे देखा भी था कि नहीं। या खुदा, अब मैं कहाँ ढूंढूंगा उसे?
या अल्लाह। हाँ, आए।
दूध।
क्या हुआ नूर बेटी, तुम परेशान लग रही हो।
अबू वो वो बंदा है ना जो उस दिन घर भी आया था।
कौन वो वो बदमाश? वो यहाँ हमारे घर आया था?
नहीं, घर में नहीं आया था। आज उसने मेरा रास्ता रोक लिया था, मुझे गाड़ी में बैठने के लिए मजबूर कर रहा था।
क्या?
हाँ, मैं इतना डर गई थी कि मैं वहां से भाग गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, किससे मदद मांगूं। वो वो लोग मेरा पीछा कर रहे थे।
बेटी तुम मुझे फोन कर देती।
मैंने आपको फोन किया था लेकिन आपका नंबर बंद था।
बेटा वो बदमाश ऐसा ही है, हर हर किसी को तंग करता है वो, लेकिन तुम परेशान मत होना, मैं उससे खुद बात करूंगा, वो दोबारा तुम्हें कभी तंग नहीं करेगा। हाँ।
अब्बू हम हम उसके खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट कर देते हैं।
नहीं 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 नूर बेटा, हम पुलिस में रिपोर्ट नहीं कर सकते, इस तरह तो वो हमारी जान का दुश्मन बन जाएगा। मैंने कहा ना तुम फिक्र ना करो, तुम्हारा बाप अभी जिंदा है, मैं खुद उससे बात करूंगा, वो वो दोबारा तुम्हारे रास्ते में नहीं आएगा, नहीं आएगा।
दूध पिया।
हाँ।
गफूरे, इसके हाथ पांव तोड़कर इसे चौक में बिठा दो।
नहीं नहीं अनवर भाई, नहीं अनवर भाई ऐसा ऐसा मत, रोको रो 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 रोको, मैं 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 यार तुमसे अपनी बेटी की शा, शादी शा, शादी कर दूंगा। क, क, क,
<laughs> क्या मुझे आवाज नहीं आई?
आ, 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 मैं कर, कर दूंगा।
<laughs> अरे नीचे क्यों बैठा? ऊपर आ, ऊपर आ, ऊपर आ, ऊपर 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 बैठ मेरे पास। गफूर है, इसके लिए चाय पानी का बंदोबस्त कर। आराम से, आराम से, आराम से।
पता नहीं कहाँ रख दिया परवीन खाला ने कड़ा। मिल गया, यही होगा वो कड़ा। अब तो बेगम साहबा मुझसे बहुत खुश होंगी।
क्या हो गया रेहाना, अंधी हो गई हो क्या? देख कर नहीं चल सकती?
वो मैं जल्दी में थी, आपको देखा नहीं।
तुम्हें किस बात की जल्दी है?
वो बस
तुम्हें लैला बीबी बुला रही है, जाओ उनके पास।
मैं अभी बड़ी बेगम साहिबा के काम से जा रही हूँ, उनके पास बाद में चली जाऊंगी।
इसे क्या हो गया?
तो तुमने उस नूर के लिए खुद को नुकसान पहुंचाया।
जोया तुम क्यों आई हो यहाँ पे? तुम जाओ यहाँ से।
मुझे तुम्हारी फिक्र है नबील, बस इसीलिए मिलने आई हूँ तुमसे।
जोया तुम्हें मेरी फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम जाओ यहाँ से।
मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ नबील। एक मैं जिसे तुम्हारे लिए अपनी जान तक की भी परवाह नहीं की, हमेशा खुद को नुकसान पहुंचाया है, और तुम तुम उस नूर के लिए खुद को तकलीफ दे रहे हो जिसे तुम्हारी परवाह तक नहीं है।
जोया मैंने तुमसे कहा है ना कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, तुम जाओ यहाँ से,
तुम क्यों ऐसा कर रहे हो मेरे साथ? Please don't do this Nabeel.
क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरी नूर मुझसे दूर गई है।
वो हमारे बीच में आई है नबील, तुम्हारे और मेरे बीच में। तुम तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे।
नहीं जोया, तुम्हें गलत फहमी है। मोहब्बत मैं तुमसे कभी भी नहीं करता था। तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी कजन थी और, और एक अच्छी दोस्त, इसके अलावा कुछ भी नहीं। लेकिन लेकिन अब मैं तुमसे नफरत करता हूँ जोया, शदीद नफरत।
नबील प्लीज।
ज़ोया तुम जाओ यहाँ से। ज़ोया जाओ यहाँ से।
अब परवीन ही इस कड़े की हकीकत मुझे बताएगी। ये कड़ा उसके पास कैसे आया?
जवाब दो परवीन।
ये इस तरह नहीं बोलेगी।
अरे मैं कह रहा हूं जवाब दो। देखो कहीं ऐसा ना हो कि मेरा गुस्सा मेरी बर्दाश्त से बाहर हो जाए और मैं कुछ कर बैठूं। बोलो बोलो, ये कड़ा तुम्हें कहां से मिला? बोलो।
बोलो परवीन, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा।
मैं आप लोगों को सब कुछ सच सच बताती हूँ। नूर और ज़ोया एक ही अस्पताल में पैदा हुई। मेरे पास अस्पताल का बिल देने के लिए पैसे नहीं थे, तो मैं चुपके से अपनी बेटी को वहां से ले गई। रास्ते में मुझे पता चला कि ये मेरी बेटी नहीं है, क्योंकि उसके हाथ में ये कड़ा था।
मैं बहुत परेशान हो गई थी। फिर मैं अपनी बेटी को वापस लेने के लिए अस्पताल भागी तो वहां पहुंच के मुझे पता चला कि आप लोग मेरी बच्ची को अपने साथ ले गए हैं। तो मैंने आप लोगों का पीछा किया।
चुप क्यों हो गई? बोलो, हम सुन रहे हैं।
दूसरे अस्पताल पहुंचकर मुझे पता चला कि आप लोग मेरी बेटी को अपनी बेटी समझ बैठे हैं।
परवीन, तुमने ये सब क्यों किया हमारे साथ?
मैं मजबूर थी।
कैसी मजबूरी थी?
मैंने आप लोगों की बातें सुन ली थी। मेरी बेटी बीमार थी, मर रही थी, मैं उसका इलाज नहीं करवा सकती थी, लेकिन आप लोग उसका इलाज करवा सकते थे, इसलिए मैंने उस वक्त ये फैसला किया और अपनी बच्ची की जिंदगी बचाने के लिए ये कदम उठाया और उसे खुद से दूर कर दिया।
और हमारी बच्ची को हमसे दूर कर दिया। इतने साल हम इतना बड़ा धोखा खाते रहे, किसी की बच्ची हम पालते रहे और हमारी बच्ची दर बदर की ठोकरें खाती रही।
मुझे माफ कर दें आप लोग, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। नूर आपकी बेटी है, लेकिन मैंने उसे माँ बनकर पाला है।
चुप हो जाओ परवीन, तुम जैसी औरत माँ हो ही नहीं सकती। तुमने एक माँ से उसकी औलाद छीनी और अपनी औलाद को भी खुद से दूर कर दिया। क्या बिगाड़ा था मैंने तुम्हारा?
मैं आपकी कसूरवार हूँ, मुझे माफ कर दे।
माफी तो तुम्हें किसी सूरत नहीं मिलेगी। जो तुमने किया है तुम्हें उसकी सजा भुगतनी पड़ेगी।
इसको पुलिस के हवाले करो हाशिम, और इसको कड़ी से कड़ी सजा दिलवाओ।
ऐसे ना करें, मैं अपनी गलती की माफी मांग रही हूँ ना, मुझे माफ कर दे, खुदा के लिए मुझे माफ कर दे।
माफी नहीं मिलेगी तुम्हें, कभी माफी नहीं मिलेगी। मेरे बस में हो तो अभी तुम्हें जान से मार दूं।
लेकिन मैं ऐसा कर नहीं सकता। मैं तुम्हारी जिंदगी इतनी मुश्किल कर दूंगा परवीन कि तुम जीना चाहो तो जी ना सको, मरना चाहो तो मर ना सको। अजियत में, तकलीफ में तड़पती रहोगी तुम, तड़पती रहोगी।
हाशिम, तुम पुलिस को फोन करो। हटो तुम।
नूर,
आप लोग यहाँ?
मेरी जान।
क्या हो गया? आप ऐसे रो क्यों रही हैं? सब खैरियत तो है ना?
लैला, मुझे तो अपनी बेटी से मिलने दो। पता नहीं अनजाने में मैं कितने जुल्म कर बैठा हूं इस पे।
बेटी, आप लोग ये क्या कह रहे हैं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
नूर, तुम हमारी बेटी हो, हमारी।
तुम हमारी बेटी हो नूर।
हाँ नूर, तुम हमारी बेटी हो और हम आज तक इस हकीकत से बेखबर रहे।
मैं कुछ समझी नहीं।
अभी समझ आ जाएगा बेटा।
मैं बताती हूँ तुम्हें। और फिर परवीन ने सारी सच्चाई बता दी।
नहीं, ये ये नहीं हो सकता।
ऐसा ही है नूर, तुमने बहुत इम्तिहान दिए हैं इस जिंदगी में, बहुत मुश्किलें काटी हैं, लेकिन अब बेटी, अब खुशियां ही खुशियां हैं तुम्हारे लिए।
अगर अगर ये हकीकत इतनी दर्दनाक थी तो काश मुझे इस हकीकत के बारे में पता ही ना चलता। मैं सारी जिंदगी जिसे माँ समझती रही, उन्होंने उन्होंने मेरी जिंदगी के साथ इतना बड़ा खेल खेला। इसीलिए इसीलिए मुझे खुद से दूर कर दिया था।
नूर बेटा, मैं तो तुमसे माफी भी नहीं मांग सकता। जो कुछ तुम पर गुजरी है, जितने दुख तुमने बर्दाश्त किए, उसके आगे माफी तो कुछ भी नहीं। बेटी की हिफाजत करना एक बाप का फर्ज था, मैं तो वो फर्ज भी पूरा नहीं कर सका। मुझे माफ कर देना बेटा,
आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? इसमें आपका कोई कसूर नहीं। आप तो जानते भी नहीं थे कि मैं आपकी बेटी हूँ, फिर भी आपने मेरे लिए इतना किया, हमेशा मुझे अपनी बेटी की तरह समझा।
लेकिन फिर भी मुझे माफ कर देना बेटा।
ऐसा मत करें।
मत रो मेरी बच्ची, एक न एक दिन तो ये सब होना ही था।
जिस तरह ये हुआ है ना मॉम, ऐसे नहीं होना चाहिए था।
मैंने भी नहीं सोचा था कि इतनी जल्दी सबको पता चल जाएगा। अगर हमें थोड़ा और वक्त मिल जाता तो शायद मैं अपनी सफाई दे पाती और हो सकता है कि वो लोग मुझे माफ कर देते।
वो आपको अब भी उन लोगों की फिक्र है जिन्होंने आपको यहाँ पहुंचा दिया है।
बेटा गलती तो मैंने की है और मुझे सजा भी मिलनी थी, पर तुम मुझे गलत मत समझिए। मैंने हालात के हाथों मजबूर होकर ये सब किया तुम्हारे लिए।
मैं जानती हूँ अम्मी कि आपने मेरे लिए क्या क्या किया है, और आज आज आप इस जगह पे भी सिर्फ और सिर्फ मेरी वजह से है। मुझे मुझे माफ कर दें अम्मी।
नहीं नहीं बेटा, तुम खुद को इल्जाम मत दो। वो मेरा फैसला था और आज मेरे दिल से बहुत बड़ा बोझ उतर गया। मैंने बड़ी मुश्किल से ये जिंदगी भर बोझ उठाया है।
लेकिन अब शायद सारी जिंदगी मुझे यहीं गुजारनी होगी।
ऐसा मत कहें अम्मी, मैं आपको यहाँ नहीं रहने दूंगी।
अब वो लोग तुम्हारी कोई भी बात मानेंगे?
वो मानेंगे, वो जरूर मानेंगे। आप बस हिम्मत मत हारें, मैं हूं ना।
मैंने तुम्हें भी मुश्किल में फंसा दिया है ना। काश मैं तुम्हारी जिंदगी में वापस आई ही ना होती।
ज़ोया,
आओ बेटी ज़ोया।
मैं, मैं अब आपकी बेटी नहीं हूँ।
बेटा, मैंने तो अपनी बेटी की तरह तुम्हें पाला है, बहुत प्यार किया है तुमसे।
ज़ोया, तुम हमारी बेटी ही रहोगी, तुम इस फैमिली का हिस्सा हो। अगर चाहो तो तुम हमारे साथ रह सकती हो बेटा।
नहीं, अब मेरा यहाँ रहना मुमकिन नहीं है।
ज़ोया तुम ऐसा क्यों कह रही हो? देखो, ये घर आज भी तुम्हारा है।
मैं तुम्हारी तरह धोखे में नहीं रहना चाहती हूँ।
अगर हम तुम्हारे अपने नहीं हैं तो यहाँ आने की वजह?
मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहती हूँ।
कैसी बात बेटा?
आप लोग आप लोग मेरी अम्मी की जमानत करवा दें, उन्हें माफ कर दें।
अब तो अब तो नूर भी आपके पास आ गई है।
क्या माँ, आप आप लोगों ने अम्मी को जेल जेल भिजवा दिया?
बेटा तुम इस बात से अलग रहो, उसको अपने किए की सजा मिल रही है।
दादी।
मैं, मैं आप लोगों के आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझ पर और मेरी माँ पर ये एक एहसान कर दे, उन्हें माफ कर दे। फिर आप उनके सिवा कोई नहीं है। पापा।
जोया बेटी, अब ये मुमकिन नहीं है।
अमजद, अपनी बेटी से मेरी शादी करवा ले। देख, मैं भी कुछ थोड़ा सा सुधर जाऊंगा, काफी बिगड़ चुका हूं।
खबरदार, खबरदार, अपनी गंदी जुबान से मेरी बेटी का नाम लिया, जुबान खींच लूंगा तेरी। आ!
बचाओ। वाह, <laughs> अच्छा लगा तेरी हिम्मत के तू मुझ पे हाथ उठाए।
सर आप कुछ लेंगे?
नहीं पानी। नूर, मैं, मैं कहीं ख्वाब तो नहीं देख रहा?
आप कोई ख्वाब नहीं देख रहे, मैं वाकई आपके सामने खड़ी।
नूर, तुम कहाँ चली गई थी? मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा।
सब जानती हूँ मैं किस तरह आप दिन रात मुझे ढूंढते रहते थे।
तुम जानती थी, तुम जानती थी, लेकिन तुम फिर भी मुझसे मिलने के लिए नहीं आई।
तुम्हें अंदाजा भी है कि मेरी क्या हालत थी तुम्हें खोकर? मैं दिन रात मैं दिन रात मैं देखने के लिए, एक नजर देखने के लिए कितना तड़पता, तुम्हें पता भी है।
आपसे ज्यादा मैं तड़प रही थी आपको देखने के लिए, लेकिन अभी मैं सिर्फ आपको खुश देखना चाहती थी। आपकी खुशी के लिए मुझे आपसे दूर जाना पड़ा।
मेरी खुशी, तुम मेरी खुशी के लिए मुझसे दूर चली गई। तुम तुम ऐसे नाराज होकर मुझसे मुझसे दूर गई। एक दफा एक दफा भी पलट कर नहीं देखा तुमने। और, और मैं सोचता रहा कि पता नहीं मुझसे ऐसी क्या गलती हो गई है कि कि तुम कि तुम मुझसे दूर चली गई हो। मैंने सोचा कि तुम मुझे एक दफा एक दफा मुझसे मिल लो, तुमसे माफी मांग लूंगा और अपने पास ले आऊंगा।
नहीं नबील, माफी तो मुझे मांगनी चाहिए। मैंने आपको बहुत ज्यादा दुख दिया है, प्लीज मुझे माफ कर दें।
नहीं नूर, तुम मुझसे माफी नहीं मांगो, तुम मेरे सामने हो, मेरे लिए बस यही काफी है। तुम्हें पता तुम्हें पता एक लम्हे के लिए तो मैं डर गया था कि तुम्हें कभी भी देख नहीं सकूंगा।
मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ ना कि आप मुझसे इतना प्यार करते हैं।
नूर, वादा करो, वादा करो कि अब मुझसे दूर नहीं जाओगी।
नहीं, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं।
लेकिन और तुम्हें तो जोया ने और घर वालों ने घर से निकाल दिया था ना, फिर तुम घर कैसे आई? और और अम्मी को कैसे पता कि तुम यहाँ पर हो?
हुआ यूं नबील के।
नबील बेटा, ये है मेरी पोती नूर।
पोती, ये क्या कह रही हैं आप?
देखा, मैंने कहा था ना, नबील को भी यकीन नहीं आएगा।
आप लोग मजाक कर रहे हैं ना मुझसे?
नहीं बेटा, ये मजाक नहीं है। मुझे पता है तुम्हारे लिए यकीन करना मुश्किल है, लेकिन सच यही है कि नूर ही इस घर की बेटी है।
नूर,
मैं आपको सब बताती हूँ।
अरे नहीं बेटा, अभी कुछ नहीं बताना। मैं एक बहुत बड़ा फैसला करने वाला हूं। नूर और नबील का निकाह होगा, वो भी आज।
देख रहा हूं कि कि आज तुम कितनी हसीन लग रही हो। वैसे मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये ख्वाब है या हकीकत।
ये हकीकत है, कोई ख्वाब नहीं जो आंख झपकते ही टूट जाए।
मैंने सुना है कि पहली नज़र में मोहब्बत हो सकती है, लेकिन इस तरह मुझे तुमसे मोहब्बत होगी मैं कभी सोच भी नहीं सकता था। सब कुछ ख्वाब लगता है, लगता है कि कोई अचानक से मुझे जगा के कहेगा कि ख्वाब देख रहे थे, लेकिन मैं नहीं जागना चाहता। अगर ख्वाब है भी तो।
बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे, और मेरे लिए तो तुम खुश खुशकिस्मती साबित हुई हो। दुआ करता हूँ कि तुम्हारे लिए भी अच्छा साबित हूँ। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा। तुमने तुमने उम्र भर जितनी तकलीफें देखी है मेरे सामने, मेरे पीछे से, मेरे बगैर, मैं हर मुश्किल में तुम्हारा साथ दूंगा, कभी छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता और जानता हूँ कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो।
मैं भी मैं भी आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ।
ज़ोया उठो, उठो ज़ोया, एक बार तो उठो ना, एक बार, सिर्फ सिर्फ एक बार उठ के मुझे बोलो ना अम्मी। ज़ोया, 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 मैंने तेरे लिए कितने ख्वाब देखे थे।
अम्मी सब्र करें, हौसला रखें।
नूर, नूर, मैं कैसे सब्र करूं? ज़ोया, ज़ोया, एक बार बोल देना।
अंकल, असर की नमाज का वक्त हो गया, मेरा ख्याल है कि हमें अब जनाजे को लेकर चलना चाहिए।
ठीक, चलो बेटा। आ जाओ, आ जाए।
नहीं, मैं अपनी बेटी को नहीं जाने दूंगी। नहीं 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 नहीं, खुदा के लिए, खुदा के लिए आपने इसको नहीं लेके जाना। नहीं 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 नहीं, खुदा के लिए मेरी ज़ोया को ना लेके जाओ। नहीं, लैला बीबी, लैला बीबी, बेगम साहिबा, लैला आप रोके ना, लैला आप ज़ोया को रोके ना। नहीं नहीं, लैला रोके ना, खुदा के लिए।
नबील, नबील गाड़ी रोको। अम्मी, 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 आप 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 यहाँ क्या कर रही हैं इस हालत में? आपको पता है मैंने आपको कितना ढूंढा है, और ये आप क्या खा रही हैं? ये
कौन हो तुम?
अम्मी मैं, मैं आपकी बेटी हूँ नूर। अम्मी मैं आपकी नूर हूँ।
बेटी? मेरी बेटी तो ज़ोया है, ज़ोया।
जोया मेरा इंतजार कर रही होगी।
अम्मी अब अम्मी अब मेरे साथ चलें। अम्मी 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 मेरी बात। नबील नबील देखो ना अम्मी को, नबील जाने दो मुझे।
जाने कैसा किस्मत का सफर, किसे कहाँ ले जाए किसको है खबर। कोई मंजिल है ना किनारा है, कोई आस न कोई सहारा है। रब।